Hello everyone, very welcome to our channel online GS by Diwakar and this is Satyam Parmar. और आज अपना टॉपिक है जिसमें क्वेश्चंस पूछे गए थे जीआईएस यानी कि आपके भौगोलिक सूचना प्रणाली से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सभी को आज अपन लोग डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप लोग को पता है यहाँ पे अपन लोग जो Geography के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं वो टॉपिक वाइज चल रहे हैं, उसी को आगे बढ़ाएंगे। यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए हैं तो आपका ये सेशन एक से दो या तीन सेशन में ये कंप्लीट होगा, तो आपका दो से तीन दिन यही चलने वाला है, ठीक है। चलिए आज का अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानचित्र प्रक्षेप को अंडाकार होमोलोग्राफिक प्रक्षेप भी कहा जाता है। ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं मर्केटर प्रक्षेप, बोन प्रक्षेप, मालबीट प्रक्षेप एवं सिनसॉइडल प्रक्षेप। तो यहाँ पे कौन सा आंसर सही होगा जो कि अंडाकार होमोलोग्राफिक होता है। यहाँ पे जो आपका ऑप्शन करेक्ट होगा वो मालबीट प्रक्षेप हो जाएगा। ये कैसी आकृति का होता है? ये अंडाकार होता है, ठीक है। सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अभी देख लीजिए इसकी व्याख्या, यहाँ पे इसकी व्याख्या दी गई है। ये जो मालबीट प्रक्षेप है इसी को अंडाकार होमोलोग्राफिक प्रक्षेप भी कहा जाता है। और ये जो प्रक्षेप है इसका विकास जो हुआ था जर्मनी के मानचित्रकार थे मॉलबीट, ब्रांडेड मॉलबीट, इनके नाम पर इनका नामकरण हुआ है। जैसा कि मर्केटर है तो मर्केटर के नाम पर ही इसका जाना जाता है, ऐसे ही मॉलबीट है तो इनके नाम पर मॉलबीट को जाना जाता है। इसे बेबीनेट का, किसका, बेबीनेट का समक्षेत्र प्रक्षेप भी कहा जाता है। कभी-कभी इस तरीके से आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है जो आपके जैसे पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम हुआ या फिर आपके सीयूईटी के एग्जाम हुए, वहाँ पे इस तरीके के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। इसे अंडाकार या फिर रोड प्रक्षेप के वर्ग में सम्मिलित किया जाता है। यह एक समक्षेत्र प्रक्षेप है जिस पर समूचे ग्लोब को भली भांति प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे अपना। नेक्स्ट है यहाँ पे सूची एक में सूची दो और एक बीमीय दी गई है, इनकी बीमाएं दी गई हैं और किसकी एक बीमा होती है किसकी दो बीमा होती है अपन लोगों को यहाँ पर लगाना है। एक बीमीय, द्विबीमीय, त्रिविमीय एवं बीमा रहित। यहाँ पे दिया गया है बिंदु, पिरामिड, वृत्त आरेख एवं गोलीय आरेख। तो जो एक विमीय होता है इसको आप लोग समझें तो ये आपका पिरामिड हो जाएगा। पिरामिड आरेख जो होता है वो एक विमीय होता है। द्विविमीय में आपका वृत्त आरेख आ जाएगा, जिसकी बीमाएं कितनी होती हैं, दो होती हैं। त्रिविमीय में आपका गोलीय आएगा, यानी कि गोला जो होता है आप लोगों का वो त्रिविमीय होता है। बीमा रहित आपकी बिंदु विधि हो जाएगी। तो यहाँ पे दो तीन चार एक ऑप्शन सही हो जाएगा। इसको यहाँ पे देख लेते हैं, दो तीन चार एक, ये आपका डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। ये देख लीजिए आप लोग, एक विमीय जो होगा वो पिरामिड आरेख हो जाएगा, द्विविमीय यहाँ पे वृत्तारेख हो जाएगा, त्रिविमीय गोलीय आरेख हो जाएगा और बीमा रहित यहाँ पे बिंदु विधि हो जाएगी। चलिए आगे बढ़िए।
भूगोल में नोमोथेटिक अप्रोच निम्नलिखित में से किस अध्ययन पर बल देता है? अनुभवजन्य अध्ययन पर, आगमनात्मक अध्ययन पर, विधि निर्माण संबंधी अध्ययन पर या फिर भावमूलक अध्ययन पर। तो यहाँ पे आंसर कीजिए आप लोग, इसका कौन सा आंसर सही होगा। तो देखिए जो नोमोथेटिक अप्रोच की बात कर रहा है, ये भूगोल में जो अपनाई जाती है कौन से वाले अध्ययन में इसका जोर होता है, तो ये आपका विधि निर्माण संबंधी अध्ययन में इसका जोर दिया जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए, इसकी व्याख्या देख लीजिए। नोमोथेटिक अप्रोच है, इस विधि के निर्माण के अध्ययन पर बल देता है। इसका प्रयोग जो होता है भूगोल में व्यक्तिगत एवं मनोवैज्ञानिक अनुसंधान के लिए किया जाता है। जो नोमोथेटिक अप्रोच है इसका अध्ययन जो किया जाता है भूगोल में किसके लिए किया जाता है, एक तो खुद के लिए कर सकते हैं यानी कि व्यक्तिगत कर सकते हैं, दूसरा यहाँ पे मनोवैज्ञानिक अनुसंधान के लिए भी इसका प्रयोग आप लोग कर सकते हैं। एक व्यक्ति को अपनी स्वयं की विशेषता विशिष्टता के बजाय सिद्धांत एवं मानदंडों के संबंध में समझा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। हीदर ग्राफ संबंध को प्रदर्शित करता है तापमान और वायुदाब के बीच को, तापमान और आपेक्षिक आर्द्रता के बीच को, तापमान और वर्षा के बीच की, या फिर आर्द्र बल्ब और तापमान एवं वर्षा के बीच की। तो जो हीदर ग्राफ है ये प्रदर्शित करता है, आंसर कीजिए आप लोग, तापमान और ये वर्षा के बीच को ये प्रदर्शित करता है संबंधों को। सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाना चाहिए। यहाँ पे व्याख्या देख लीजिए। हीदर ग्राफ क्या है, एक विशेष ग्राफ का क्लाइमोग्राफ है जिसमें औसत मासिक तापमान होता है और औसत मासिक वर्षा होती है। इनके मूल्यों को समझा जाता है उनकी कोटियों एवं भुजाओं, जो भुजाएं होती हैं यानी कि इनकी लाइंस जो होती हैं, इनके रूप में अंकित किया जाता है। किसी स्थान का हीदर ग्राफ बनाने की जो विधि होती है वही क्या होती है, क्लाइमोग्राफ बनाने की ही विधि होती है। अंतर इसमें क्या होता है कि हीदर ग्राफ में औसत मासिक तापमान एवं औसत मासिक वर्षा के आंकड़ों का प्रयोग किया जाता है। सबसे पहले जो इसका प्रयोग किया गया था वो ग्रिफिथ टेलर के द्वारा किया गया था। जलवायु आलेख का प्रयोग इसमें किया गया था, यानी कि जो आपका क्लाइमोग्राफ है इसका सबसे पहले प्रयोग किसने किया था, ग्रिफिथ टेलर के द्वारा किया गया था। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आपका, कार्टोग्राम है मानचित्र पर मौसम घटकों का प्रतिनिधित्व, मानचित्र पर सांख्यिकी डेटा का प्रतिनिधित्व, मानचित्र पर भौतिक विशेषताओं का प्रतिनिधित्व या फिर मानचित्र पर सांस्कृतिक घटकों का प्रतिनिधित्व। तो जो कार्टोग्राम होता है वो क्या होता है, कार्टोग्राम होता है मानचित्र पर जो सांख्यिकी डेटा होते हैं उनको वहाँ पे दर्शाया जाता है। बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
कार्ल वी मालवीड एक कार्टोग्राफर हैं, कहाँ के हैं? स्पेनिश के हैं, फ्रेंच के हैं, जर्मन के हैं या फिर डच के हैं? ये क्वेश्चन अभी आप लोगों ने सॉल्व किया हुआ है। कहाँ के हैं ये? मालवीड जर्मन के हैं, ठीक है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। पीजीटी में क्वेश्चन पूछा गया आपका 2018 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, जीआईएस में निम्नलिखित में से कौन सा आंकड़ा आरूप फॉर्मेट उपग्रह से प्राप्त तस्वीरों के संगत होता है? सीएडी आंकड़ा है आपके, डीएलजी आंकड़ा आरूप है, वेक्टर डाटा है या फिर आपका राष्ट्र आंकड़ा है। कौन सा होगा यहाँ पे जो कि जीआईएस में यूज किया जाता है? तो वो देखिए यहाँ पे आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जीआईएस में जो यूज किया जाता है फॉर्मेट उपग्रह से प्राप्त तस्वीरों के संगत होता है वो आपका रास्टर डेटा होता है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर रास्टर डेटा की कुछ विधियाँ दी गई हैं, देख लीजिए क्या क्या होता है रास्टर डेटा में, इसको याद कर लीजिए। जो जीआईएस होता है इसमें रास्टर डेटा जो डेटा होता है आंकड़ा आरूप उपग्रह से प्राप्त तस्वीरों के संगत होता है। रास्टर विधि में संग्रहण होता है तथा प्रतिबिंब प्रक्रिया के लिए अत्यधिक कंप्यूटर स्पेस एवं स्मृति की आवश्यकता होती है, यानी कि कंप्यूटर होना चाहिए, स्पेस होना चाहिए, उसमें मेमोरी भी होनी चाहिए। रास्टर विधि में सुदूर संवेदन आंकड़ों के साथ में मानचित्र आंकड़ों का एकत्रीकरण होना चाहिए और वहाँ पर प्रतिस्थापन वो करना आसान होता है, यानी कि मानचित्र को इकट्ठा कर सकते हैं। उसमें जब मानचित्र बनाएंगे रास्टर डाटा विधि से तो उसमें आंकड़े जो होते हैं, डेटा होता है, उसका एकत्रीकरण यानी इकट्ठा करना उसका आसान होता है। जो रास्टर विधि होती है उसमें अनुरूपण करना सरल होता है। क्यों? क्योंकि जो धरातली इकाई होती है एक ही आकार तथा आकृति की यहाँ पे दिखाई देती है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता सैटेलाइट रिमोट सेंसिंग डाटा में समस्या पैदा करती है? भू आवरण है, बादल आवरण है या फिर जल आवरण या फिर आपका वनस्पति आवरण। जो रिमोट सेंसिंग में प्रॉब्लम पैदा कर रही है वो कौन सी हो जाएगी? आंसर कीजिए आप लोग, क्या होगा यहाँ पे? तो देखिए जब बादल छा जाते हैं ना तो तब क्या होता है, जो रिमोट सेंसिंग होती है वो अपना काम करना बंद कर देता है। बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। व्याख्या देख लीजिए। सैटेलाइट क्या है? रिमोट सेंसिंग डाटा के माध्यम से छाया चित्रों का संग्रह किया जाता है, यानी उनको इकट्ठा किया जाता है, जिसके माध्यम से वनस्पतियों का अध्ययन किया जाता है, उनके रंगों का अध्ययन किया जाता है और इसी के माध्यम से भू आवरण, जल आवरण, वनस्पति आवरण, इन सभी का छाया चित्र यानी कि इनका जो फोटोग्राफ होता है वो अंकित किया जाता है। सैटेलाइट रिमोट सेंसिंग डाटा संग्रह में बादल आवरण समस्या पैदा करती है, जिसके कारण चित्र की स्पष्टता यहाँ पे दिखाई नहीं देती, क्लियरिटी नहीं होती। जब बादल छा जाते हैं तो क्या हो जाता है, ब्लर ब्लर हो जाता है, काले काले बादल जब होंगे तो जो आपका <clears throat> रिमोट सेंसिंग है वो कार्य करना बहुत कम कर देता है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट है यहाँ पे आपका भूमध्य रेखा व कटिबंधों पर समान लंबाई रखने वाले सही आकार प्रक्षेप को चिन्हित करना है यहाँ पे। पॉलीकॉनिक प्रक्षेप, मर्केटर प्रक्षेप, अंतर्राष्ट्रीय प्रक्षेप या फिर आपका मॉलबीट प्रक्षेप। आंसर कीजिए क्या हो जाएगा। तो ये भूमध्य रेखा एवं कटिबंधों पर समान लंबाई रखने वाले की पूछा गया है, तो यहाँ पे आपका मर्केटर प्रक्षेप की बात हो जाएगी। ये आपका समकोण पर काटता है मर्केटर प्रक्षेप, ठीक है, इस तरीके से काटा जाता है ये, जिसकी अक्षांश और देशांतर रेखाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। इसको देख लीजिए, भूमध्य रेखा एवं कटिबंधों पर समान लंबाई रखने वाले सही आकार प्रक्षेप के रूप में मर्केटर प्रक्षेप जो है वो चिन्हित किया जा सकता है। मर्केटर प्रक्षेप एक शुद्ध दिशा प्रक्षेप है, अतः इस प्रक्षेप का प्रयोग नौ संचालन में किया जाता है। इसके अतिरिक्त पवनों की दिशा एवं महासागरीय जलधाराओं को प्रदर्शित करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। ऐसी सीधी रेखा जो मर्केटर चार्ट पर दो स्थानों को मिलाती है उसे एक दिश नौ पथ यानी कि रंब लाइन या फिर लॉक्सोड्रोम लाइंस कहा जाता है, ठीक है। ये क्या करती है, सीधी रेखा होती है जो कि दो स्थानों को इस तरीके से मिलाती है, तो इसको क्या बोला जाता है, लॉक्सोड्रोम या फिर रंब लाइन इसको बोला जाता है। आगे बढ़िए, यहाँ पे ऑप्शन सॉरी क्वेश्चन दिया गया है कि यदि एक मानचित्र है जिसकी रचना प्रदर्शक भिन्न एक अनुपात पचपन सौ पर की जाती है और उसको छोटा करके यदि आधा किया जाए तो उसका प्रदर्शक भिन्न क्या होगा, क्या होगा यहाँ पे बताइए। अगर छोटा करके उसको आधा कर रहा है, ठीक है, अगर आधा करेगा तो उसके क्या होगी, जब अपन उसको छोटा करेंगे तो ये अपना जो भिन्न है, हर है, ये बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा यानी कि पचपन सौ इंटू इसमें टू कर देंगे तो ये आपका ग्यारह हज़ार हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जब छोटा करेंगे तो इंटू करेंगे और अगर बड़ा करेंगे तो डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, टू से। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे किसी क्षेत्र के मानचित्र पर जिसका मापक एक अनुपात चालीस हजार है, दो स्थानों के बीच की दूरी चार सेंटीमीटर है, उसी क्षेत्र के हवाई छाया चित्र पर उन्हीं दोनों स्थानों के बीच की दूरी दस सेंटीमीटर है, तो जो हवाई छाया चित्र है उसका मापक क्या होगा। चालीस हज़ार यहाँ पे दी गई है ये दूरी, और दूसरे स्थान की यहाँ पे आपको बीच के स्थानों की दूरी चालीस सॉरी चार सेंटीमीटर दी गई है, उसी क्षेत्र के हवाई छाया चित्र पर उन्हीं दोनों स्थानों के बीच की दूरी दस सेंटीमीटर है। तो हवाई छाया चित्र का मापक यहाँ पे पूछा गया है, तो जो छाया चित्र का मापक होगा चार सेंटीमीटर दिया गया है यहाँ पे और ये चालीस दिया गया है, तो यानी कि इसको अपन लोग को डिवाइड करना है चार से, तो ये जाएगा आपका एक बराबर आपका चार हो जाएगा, तो चार बराबर यहाँ पे कितना होना चाहिए, सोलह होना चाहिए, ठीक है। हम्म तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन सही होगा वो ए हो जाएगा।
ए होना चाहिए ऑप्शन, हाँ यहाँ पे ए होगा आपका ऑप्शन, ठीक है, एक लाख छः हजार, ठीक है, सॉरी यहाँ पे सोलह हजार। यहाँ पे आप लोगों को एक्सप्लेनेशन दी गई है कि मापक जो है दस सेंटीमीटर यहाँ पे दिया गया है, तो हवाई छाया क्षेत्र का मापक होगा एक अनुपात सोलह हजार का होगा। एक अनुपात चालीस हजार यहाँ पे दिया गया है, दोनों स्थानों के बीच की दूरी चार सेंटीमीटर हो जाएगी, तो चार बराबर कितना होगा, ये आपका सोलह एक लाख साठ हज़ार होना चाहिए। और यहाँ पे दूरी दस सेंटीमीटर दी गई है तो इसको इससे डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे कितना आएगा आपका सोलह हज़ार हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। यदि एक मानचित्र प्रक्षेप पर रेखा जाल का निर्माण हेतु घटाई गई पृथ्वी का अर्धव्यास आर है, तो जो गाल प्रक्षेप पर रेखा जाल की भूमध्य रेखा की लंबाई क्या होगी? Two pi r, four pi r J, two pi r cos forty five degree या फिर two pi r tan sixty degree. तो यहाँ पे छाया चित्र की होगी वो आपका two pi r cos forty five degree यहाँ पे क्या हो जाएगा, रेखा जाल की भूमध्य रेखा पर लंबाई होगी, ठीक है, सी ऑप्शन। चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सा मात्रात्मक वितरण मानचित्र नहीं है? वर्ण प्रतीकी मानचित्र या फिर आपका सम्मान रेखा मानचित्र, बिंदु मानचित्र या फिर आपका वर्णमापी मानचित्र। जो आपका मात्रात्मक नहीं है वो कौन सा हो जाएगा? वर्ण प्रतीकी हो जाएगा। बाकी के सभी मात्रात्मक है, यानी कि सभी में डेटा होता है, इसमें आपका डेटा नहीं होता है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देख लीजिए यहाँ पर क्या क्या है। वर्ण प्रतीकी मानचित्र मात्रात्मक मानचित्र नहीं होता है। इसमें क्या होती है, डिजाइन होती है, कलर्स होते हैं यहाँ पे। इसके आधार पर मानचित्र को मोटे तौर पर दो भागों में बांटा गया है, अमात्रात्मक वितरण एवं मात्रात्मक। मात्रा अमात्रात्मक में कौन सा होता है, ये जो मानचित्र होता है इसका निर्माण नामिक मापक या फिर मापन के आंकड़ों का प्रतीकरण किया जाता है। यानी कि यहाँ पे क्या होता है, आ, इंसान के अनुसार या फिर आपके कलर डिजाइन इनके अनुसार यहाँ पे मानचित्र बनाया जाता है, डेटा यहाँ पे नहीं दिखाई देता है। और जो आपका मात्रात्मक मानचित्र होता है इसमें जैसे वर्षा कितनी हुई है प्रति वर्ष में, उसके सेंटीमीटर्स मापे जाएंगे, जनसंख्या कितनी है, कहाँ पे पाँच लाख है, कहाँ पे चार लाख है। ये क्या होता है, डेटा होता है जो कि फिक्स्ड होता है कि हाँ यहाँ पे एग्जैक्ट इतने हैं, एग्जैक्ट डेटा निकाल सकते हैं। प्रति हेक्टेयर उत्पादन है आंकड़ों का ये जो मानचित्र है, ये सभी क्या होता है आपका मात्रात्मक होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है यहाँ पे आपका एक स्थलाकृति मानचित्र अथवा भूपत्रक जिसकी संख्या तिरसठ एन है, नॉर्थ में है और इसमें लक्ष्य दो, लक्ष्य के बीच की दूरी चार सेंटीमीटर है, तो उन दोनों बिंदुओं के मध्य स्थल पर वास्तविक दूरी क्या होगी? तिरसठ डिग्री नॉर्थ की यहाँ पे पूछा गया है। चार किलोमीटर, पाँच किलोमीटर, बीस किलोमीटर या फिर आपका दस किलोमीटर। तो जो तिरसठ नॉर्थ में पूछा गया है यहाँ पे आपका, इसका ऑप्शन जो होगा वो दस किलोमीटर होगा। दोनों के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी? दस किलोमीटर होगी। सी ऑप्शन आपका, सॉरी यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, जनसंख्या वितरण प्रदर्शित करने हेतु सर्वोत्तम विधि है प्रत्यक्ष छायांकन, बिंदु, कोरोप्लेथ या फिर आइसोप्लेथ। जनसंख्या के वितरण के लिए सबसे जो बढ़िया विधि मानी जाती है वो होती है आप लोगों की बिंदु विधि। बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, जिसको डॉट मेथड भी बोला जाता है। देख लीजिए इसका व्याख्या। कोरोप्लेथ मैप का जो उपयोग किया जाता है जनसंख्या घनत्व को प्रदर्शित करने में किया जाता है। प्रथम छायांकन से जनसंख्या की अवस्थिति प्राप्त की जाती है। आइसोप्लेथ समताप समदाब रेखा की तरह ही होता है और इससे परसेंटेज एवं अनुपात दिखाया जाता है, ये आपका आइसोप्लेथ से दिखाया जाता है। बिंदु मानचित्र यानी कि डॉट मैप से कोरोप्लेथ या फिर आइसोप्लेथ में भी बदला जा सकता है, किंतु जो कोरोप्लेथ है तथा आइसोप्लेथ है इससे बिंदु मानचित्र नहीं बन सकता है। तो ये आप लोग थोड़ा सा नोट करके चलिए। जो आपका कोरोप्लेथ है और आइसोप्लेथ है इसको तो बदल, इसमें बिंदु विधि को बदला जा सकता है कोरोप्लेथ एवं आइसोप्लेथ में, लेकिन इसको फिर से बदल नहीं सकते अपन लोग बिंदु विधि में। बिंदु मानचित्र द्वारा एक बिंदु पर निर्धारित जनसंख्या के आसानी से कहीं भी दर्शाया जा सकता है। जैसे क्या होता है कि जैसे एक डॉट हमने दर्शाया कि ये हमारा एक डॉट है ये, तो ये एक डॉट बराबर हमने पाँच लाख जनसंख्या मान ली, चार लाख मान ली, एक लाख मान ली, पाँच हज़ार मान ली, ये इस तरीके से यहाँ पर जनसंख्या को प्रदर्शित किया जाता है। आगे बढ़िए। केंद्रक ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप में प्रकाश का स्रोत कहाँ रखा जाता है? ग्लोब के केंद्र पर, ग्लोब की परिधि पर, अनंत पर या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो केंद्रक ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप है इसमें जो प्रकाश का स्रोत होता है वो कहाँ पर रखा जाता है? ये आपका ग्लोब के केंद्र में रखा जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देख लीजिए इसकी व्याख्या। तीन प्रकार के प्रक्षेप होते हैं, भूमध्य रेखीय खमध्य प्रक्षेप, ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप और तिर्यक खमध्य प्रक्षेप। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए।
एक ग्राफ जिस पर किसी प्रकार के एक वर्ष के सभी महीनों के आर्द्र बल्ब, तापमान और सापेक्षिक अपेक्षिक आर्द्रता के मध्य संबंध को दर्शाता है, उसे कहते हैं क्या? अर्गोग्राफ, हीदर ग्राफ, क्लाइमो क्लाइमेटोग्राफ या फिर आपका क्लाइमोग्राफ। तो बताइए इसको क्या बोलते हैं? ये जो आर्द्र बल्ब होता है जिसमें तापमान और सापेक्षिक आर्द्रता के मध्य संबंध को दर्शाया जाता है उसको बोला जाता है क्या? क्लाइमोग्राफ इसको बोला जाता है। डी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। देखिए ज़्यादा डिटेल में हम इसलिए नहीं जाते हैं क्योंकि जो मेरे पास क्वेश्चन है वो करीब चौदह हज़ार के करीब में क्वेश्चन यहाँ पे उपलब्ध हैं। ये सभी टॉपिक वाइज हैं और मैं ये सोच रही थी कि आपका जो जून एग्जाम होने वाला है यूजीसी नेट का, उससे पहले अगर आप ये सभी क्वेश्चंस कर जाते हैं तो आपका क्या होगा, पूरा सिलेबस अच्छे से कवर इसमें हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाती हूँ। वह ग्राफ जिस पर किसी स्थान के एक वर्ष के सभी महीनों को आर्द्र बल्ब और तापमान, सापेक्षिक आर्द्रता इनके मध्य संबंधों को दर्शाया जाता है, इसको क्या बोला जाता है? क्लाइमोग्राफ इसको बोला जाता है। और ये जो आरेख है इसको पहली बार ग्रिफिथ टेलर के द्वारा बनाया गया था और इस आरेख को देखकर किसी स्थान की जलवायु संबंधी सामान्य दशाओं की जानकारी प्राप्त की जा सकती है। हीदर ग्राफ ये क्या होता है? इसके अंतर्गत औसत मासिक तापमान एवं वर्षा के मूल्यों को क्रमशः कोटियों यानी कि ऑर्डिनेट्स व भुजा यानी कि एब्सिकेस में दिखाया जाता है। ठीक है, भुजा और कोटियों में किसमें दिखाया जाता है? आपका हीदर ग्राफ में दिखाया जाता है, वो भी आपका औसत मासिक तापमान एवं वर्षा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे वितरण में असमानता प्रदर्शित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन एक सर्वाधिक उपयुक्त होता है? लॉरेंज कर्व, दंडारेख या फिर आपका चक्रारेख, समान रेखा। ये बात कर रहा है असमानता को प्रदर्शित करने की, तो ये आपका कौन सा होता है? लॉरेंज कर्व होता है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए लॉरेंज के बारे में भी। लॉरेंज वक्र है विक्षेपण मापने की एक ग्राफिक विधि है। इसका प्रयोग धन, आय एवं लाभ आदि की असमानता के लिए किया जाता है। यह एक संचयी प्रतिशत वर्ग है, सॉरी वक्र है। इसका जो सबसे पहले प्रयोग किया गया था 1905 में मैक्स ओ लॉरेंज के द्वारा किया गया था, इसलिए इसको क्या बोला जाता है? लॉरेंज वक्र कहा जाता है। ज़्यादातर इनके नाम पर ही इनके नाम रखे गए हैं, जैसे आप लोगों ने मर्केटर को देख लिया, मॉलवीड को देख लिया, लॉरेंज को देख लिया, इन्हीं के नाम पर इनके नामकरण हुआ है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन मानचित्र मापनी कृषि समुदाय, ये कृषि समुदाय के लिए पूछी गई है। इसके भूदृश्य में भौगोलिक विशेषताओं का विस्तृत अध्ययन करने के लिए सबसे अधिक उपयोगी होगी। कौन सी मापनी यहाँ पे बढ़िया उपयोगी होगी जो कि कृषि के लिए पूछी गई है, एक छोटे क्षेत्र के लिए पूछी गई है।
एक अनुपात तीन लाख की या फिर एक अनुपात दस लाख की, सॉरी तीस लाख है यहाँ पे, एक अनुपात दस हज़ार या फिर एक अनुपात एक लाख पच्चीस हज़ार। कौन सी मापनी यहाँ पे सुइटेबल होगी, आप लोग आंसर कीजिए। देखिए यहाँ पे छोटा क्षेत्र है तो यहाँ पे जो मापनी होगी वो एक अनुपात दस हज़ार की मापनी सुइटेबल मानी जाती है। ठीक है, चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए। ये देखिए इसकी व्याख्या दी गई है। एक अनुपात दस हज़ार मापनी कृषि समुदाय के भूदृश्यों में भौगोलिक विशेषताओं का विस्तृत अध्ययन करने पर सबसे अधिक उपयोगी होगी, यानी कि हम छोटी छोटी इसमें चीज़ों को भी ऐड कर लेंगे। मापनी के आधार पर मानचित्रों को बृहद मापनी, लघु मापनी में वर्गीकृत किया गया है। इसी प्रकार बृहद मापनी मानचित्र को भूसंपत्ति मानचित्र, स्थलाकृतिक मानचित्र, लघु मापनी वाले मानचित्र को भित्ति मानचित्र एवं एटलस मानचित्र कहा जाता है। मापनी दो तरह की होती हैं, बृहत मापनी, लघु मापनी। और इसमें भी आपकी जो बृहत मापनी है, बृहत मापनी में आपके दो दो मानचित्र आते हैं, जिसमें आपका पहला हो जाएगा भूसंपत्ति मानचित्र और दूसरा हो जाएगा यहाँ पे स्थलाकृतिक मानचित्र। और जो लघु मापनी है जिसका स्केल जो हर होता है वो कम होता है, तो वो कौन सा हो जाएगा आप लोगों का भित्ति मानचित्र और एटलस मानचित्र। ठीक है, इसमें ज़्यादा दूरी कवर कर ली जाती है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट है यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किस वर्ष में किया गया था? 1904 में, अठारह सौ चौरासी में, 1917 में या फिर अठारह सौ चौरानवे में? बताइए आप लोग कमेंट कीजिए फटाफट से। तो देखिए जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है इसका निर्धारण जो किया गया था वो आपके अठारह सौ चौरासी में किया गया था। कहाँ पर किया गया था इसका? ये आपका जो यूएसए है, संयुक्त राज्य अमेरिका, वहाँ पे जगह है वाशिंगटन डीसी। इसमें क्या हुआ था? कांग्रेस का आयोजन हुआ था जिसमें पंद्रह देशांतर एक घंटे का समय निर्धारित किया गया था, यानी कि जब आप पंद्रह डिग्री देशांतर पार कर लोगे तो आपका क्या हो जाएगा, एक घंटा आगे पहुंच जाओगे। इसी समय अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किया गया जो कि 180 देशांतर के सहारे जाती है। ठीक है, आगे बढ़िए। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन है आप लोगों का नेक्स्ट, उच्च स्थानिक विभेदन के संदर्भ में उपग्रह संवेदकों का निम्नलिखित में से कौन सा एक सही आरोही क्रम पूछा गया है यहाँ पे आप लोगों से। यहाँ पे लैंडसेट का आरबीबी दिया गया है, लैंडसेट का टीएम, आईआरएससी का एलआईएस सेकंड एवं यहाँ पे इकोनोस सेकंड का पीएएन। नीचे यहाँ पे विकल्प दिए गए हैं, उनका आप लोगों को चयन करना है कौन सा यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, पहले इनको आरोही क्रम में लगा लीजिए। देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो आएगा वो आप लोगों का हो जाएगा लैंडसेट का आरबीबी। ठीक है, ये आपका फर्स्ट नंबर पे हो जाएगा। फिर इससे कम में आप लोगों का I R S होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका कौन सा हो जाएगा, I R S one C का एल आई एस सेकंड, ये आपका सी हो जाएगा। यहाँ पर लिख लीजिए ए, ए के बाद में सी। अब इसके बाद में आप लोगों का जो इससे आरोही क्रम में पहुंचेगा वो हो जाएगा आपका लैंडसेट टी एम हो जाएगा, ठीक है, बी हो जाएगा यहाँ पे। और इसके बाद में आपका इकोनोस का पी ए एन हो जाएगा, यहाँ पे आपका डी हो जाएगा। ए सी बी डी आपका जो ऑप्शंस है देख लीजिए यहाँ पे कौन सा है, A C B D, B option correct हो जाएगा, ठीक है। चलिए देख लीजिए यहाँ पे इसकी व्याख्या ये दिए गए हैं, इनको देख लीजिएगा। ये क्वेश्चन कभी पुराना नहीं होता, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। जीआईएस पर आधारित मानचित्र को निम्नलिखित में से क्या किया जा सकता है? अद्यतन, संपादित, प्रदर्शित या फिर गूगल वेब पोर्टल पर देखा जा सकता है। बताइए क्या किया जा सकता है। इसमें ऑप्शंस आप लोगों के नीचे दिए गए हैं। केवल ए और बी सही है, केवल बी सी और डी सही है, केवल ए बी सी सही है या फिर चारों सही हैं। तो बताइए क्या किया जा सकता है। आंसर कीजिए आप लोग फटाफट से। जो जीआईएस पर आधारित मानचित्र है उसको निम्नलिखित में से क्या किया जा सकता है? तो यहाँ पे देखिए, उसको अद्यतन भी किया जा सकता है, संपादित भी किया जा सकता है, प्रदर्शित भी किया जा सकता है और गूगल वेब पोर्टल पर भी देखा जा सकता है। चारों ही ऑप्शन आप लोगों के करेक्ट हो जाएंगे। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। चलिए अभी पूछा गया है, न्यू क्वेश्चन है आप लोगों का, यूजीसी नेट 2020 में पूछा गया है। फिर उसके जस्ट बाद दिसंबर के बाद में सेम क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ है 2021 में, ठीक है। इम्पोर्टेंट बन गया कि नहीं? और ये आप लोगों के लिए अभी भी इम्पोर्टेंट है, ये वाले क्वेश्चन कभी पुराने नहीं होते हैं। यहाँ पे इसकी व्याख्या देख लीजिए। क्लार्क हैं, इनके अनुसार भौगोलिक सूचना तंत्र किसी संगठन में स्थानिक आंकड़ों की प्राप्ति, भंडारण, विश्लेषण और किसी प्रस्तुतिकरण का कंप्यूटर आधारित क्या है, तंत्र है। ये बात किसकी कर रहा है? जीआईएस की बात कर रहा है। भौगोलिक सूचना तंत्र के माध्यम से मानचित्र को अद्यतन, संपादित, प्रदर्शित और गूगल वेब पोर्टल पर भी देखा जा सकता है। यह एक सूचना विज्ञान है जो स्थान आंकड़ों के संग्रह, विश्लेषण और प्रस्तुतिकरण के संबंध से स्थापित करता है। इस प्रकार जो विभिन्न प्रतिमान द्वारा स्थानिक सूचनाओं का कंप्यूटर आधारित चित्रण किया गया जाता है। भौगोलिक सूचना तंत्र में दो प्रकार के आंकड़े प्रतिमान अपनाए जाते हैं, जिसमें पहला होता है आप लोगों का रास्टर डाटा और दूसरा होता है यहाँ पे आप लोगों का वेक्टर डाटा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए।
यहाँ पर सूची एक के साथ में सूची दो को मिलाना है। स्पेक्ट्रम दिए गए हैं, उनके एप्लीकेशंस दिए गए हैं, नीला, हरा, लाल एवं तापीय दिया गया है। वनस्पति दवा विश्लेषण, वनस्पति से मृदा विभेद करना, समुद्र तट का मानचित्रण करना एवं वनस्पति विभेदीकरण करना। तो यहाँ पे देखिए कलर के अनुसार अपन लोगों को यहाँ पर डिवाइड करना है इनका। तो जो नीला होता है, नीले से क्या होता है यहाँ पे समुद्र तट का मानचित्रण होगा, ठीक है। जो हरा है, हरा से क्या होगा, वनस्पति का विभेदीकरण करना। लाल है, लाल संबंधित हो जाएगा मृदा से, और जो आपका तापीय हो जाएगा ये दबाव विश्लेषण से हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो होगा तीन चार दो एक सही हो जाएगा। तीन चार दो एक यहाँ पे दिया गया है बी ऑप्शन में, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये भी न्यू क्वेश्चन है, एक साथ रिपीट हुआ है, देखिए 2020 में भी आया है, उसके बाद में 2021 में भी आया है। आगे बढ़िए। कई दिन से तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, मुझे लगा नॉर्मल फीवर है, मैं चलती जाऊंगी, करती रही अपना, लेकिन अभी जब टेस्ट कराया तो उसमें डेंगू था, ब्लड बिल्कुल फोर पॉइंट रह गया, तो एनर्जी थोड़ी कम है, पर कोई नहीं, मैनेज कर लेना आप लोग, ठीक है। सोती सोती सी आवाज़ लग रही होगी आप लोगों को, पर मैं सो नहीं रही हूँ, मैं आराम आराम से ही बोल रही हूँ। असमानताओं के मापन के लिए उपयोग की जाने वाली 45 डिग्री के समान वितरण रेखा क्या कहलाता है? विकीर्ण आरेख, लॉरेंज वक्र, आयत या फिर ओगाइव वक्र, या फिर इसको अजायब वक्र भी बोला जाता है। सेम क्वेश्चन देखिए आप लोगों का यूजीसी नेट 2020 में 21 में, यहाँ से ये सभी क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। जीआईएस के ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीट होते हैं, आप लोग इनको करके जाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बताइए क्या होगा इसका आंसर। जो असमानताओं को दिखा रहा है वो क्या होता है, लॉरेंज कर्व होता है या फिर लॉरेंज वक्र होता है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। व्याख्या इसकी देख लीजिए। असमानताओं के मापन के लिए उपयोग की जाने वाली 45 डिग्री के समान वितरण रेखा को लॉरेंज वक्र कहते हैं। लॉरेंज वक्र आय में असमानता का चित्र में वर्णन करता है। इसे एक अमेरिकी अर्थशास्त्री थे जिनका नाम था मैक्स ओ लॉरेंज, उनके द्वारा 1905 में, डेट याद रख लेना, कभी कभार पूछ सकते हैं, ठीक है, जब दिमाग घूमता है इन लोगों का तो एक आध क्वेश्चन उसमें डाल देते हैं। तो ये कब किया गया था, 1905 में। यह ग्राफ क्षैतिज अक्ष पर जनसंख्या तथा ऊर्ध्वाधर अक्ष पर आय को दर्शाता है। इस तरीके से ये यहाँ पे जनसंख्या होती है और यहाँ पे उनकी इनकम होती है, ठीक है। आयत चित्र हिस्टोग्राम, साधारण बारंबारता बंटन को प्रस्तुत करने का सबसे सरल माध्यम है और इसमें प्रत्येक वर्ग के लिए एक लंबवत आयत या फिर स्तंभ बनाया जाता है, जिसका क्षेत्रफल संगत बारंबारता का समानुपाती होता है। ये बात किसकी कर रहा है? आयत चित्र की या फिर हिस्टोग्राम की बात कर रहा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। मौसम विज्ञान संबंधी ये भी देखिए क्वेश्चन आप लोगों का जून में भी पूछा गया है और आप लोगों का दिसंबर में भी पूछा गया है। मौसम विज्ञान संबंधी प्रथम उपग्रह था, कौन सा था? टी आर एम या फिर आपका T I R O S first, M O D I S या फिर एन ओ ए। कौन सा था यहाँ पर मौसम विज्ञान संबंधी पहला उपग्रह? कीजिए आंसर क्या होगा इसका? तो इसका देखिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। मौसम विज्ञान संबंधी सबसे पहला जो हाँ, उपग्रह था वो T I R O S first था, टेरोस फर्स्ट भी बोल सकते हैं आप लोग। तो चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए, नेक्स्ट पेज में दी गई है। देखिए, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा द्वारा 1960 में प्रथम सफल मौसम उपग्रह को लॉन्च किया गया था, जिसका नाम था टिरोस फर्स्ट इसको बोला जाता है। चूँकि उपग्रह की एक नई तकनीक था इसलिए टिरोस फर्स्ट इसका फुल फॉर्म देख लीजिए, television and infrared operational satellite. ठीक है, कार्यक्रम ने अंतरिक्षयान के लिए विभिन्न डिजाइन मुद्दों को इनका परीक्षण किया, जैसे उपकरण, डेटा, परिचालन पैरामीटर एवं टिरोस फर्स्ट कार्यक्रम की पहली प्राथमिकता मौसम संबंधी उपग्रह सूचना प्रणाली का विकास था। NOAA National Oceanic and Atmospheric Administration, ये भी क्या है, एक अमेरिकी वैज्ञानिक एवं नियामक एजेंसी है जो मौसम की भविष्यवाणी करती है। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे इसको थोड़ा सा छोटा कर लें जिससे आपको दिखाई दे। चलिए आगे स्क्रॉल कर लेंगे। जीआईएस के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है पूछा गया है। ए ऑप्शन कह रहा है विभिन्न स्रोतों से प्राप्त आंकड़ों को संगत प्रारूप में एकीकृत किया जाता है। दूसरा यहाँ पे कह रहा है क्या यदि what if परिदृश्यों को स्पष्ट रूप से इसमें देखा जा सकता है। सी ऑप्शन में वेक्टर डेटाबेस से ग्रिड सेल्स के मैट्रिक्स का उपयोग करते हुए मानचित्र आंकड़ों को स्टोर किया जाता है। या फिर एट्रीब्यूट डाटा विशेषताओं के वर्णनात्मक आंकड़े होते हैं। बताइए, आप लोग ने देख लिए होंगे सभी ऑप्शंस, क्या सही है। यहाँ पे इनके ऑप्शंस देख लीजिए, नीचे क्या क्या दिया गया है। केवल ए, केवल बी, केवल सी, केवल डी। फिर से वही है आप लोगों का, दिसंबर 2020 में पूछा गया है, जून 2021 में पूछा गया है। बताइए इसमें क्या ऑप्शन आप लोग सही जा रहे हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन आपका सही होगा, सही नहीं है पूछा गया है, तो ये बात कर रहा है जो वेक्टर डेटाबेस है इसमें ग्रिड सेल्स के मैट्रिक्स का उपयोग करते हुए मानचित्र आंकड़ों को स्टोर किया जा सकता है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। सी ऑप्शन गलत है, बाकी के सभी यहाँ पर सही हो जाएंगे। तो जो सही होगा वो सी हो जाएगा। सी का सी में ही दिया गया है, कभी-कभी ऐसा होता है इनके यहाँ के ऑप्शन बदल दिए जाते हैं। व्याख्या देख लीजिए इसकी। इसमें क्लार्क के अनुसार भौगोलिक सूचना तंत्र, जिसमें अभी अपन लोगों ने पढ़ा था, यहाँ पर क्या-क्या हो सकता है, आंकड़ों की प्राप्ति हो सकती है, भंडारण हो सकता है, विश्लेषण हो सकता है। ये क्या है, कंप्यूटर आधारित तंत्र है। इस प्रकार जीआईएस द्वारा विभिन्न स्रोतों से प्राप्त आंकड़ों को संगत प्रारूप में एकीकृत किया जा सकता है। क्या यदि यानी कि what if परिदृश्यों में स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। एट्रीब्यूट डाटा विशेषताओं के वर्णनात्मक आंकड़े होते हैं। भौगोलिक सूचना तंत्र के पांच तत्व होते हैं। कौन-कौन से पांच तत्व होते हैं इनको भी देख लीजिए। यहाँ पे है computer hardware, computer software, liveware एवं आपका आंकड़ा आधार। पांचवा आप लोगों का ढांचागत संगठन हो जाएगा। ठीक है, सी ऑप्शन आपका गलत था, बाकी के सभी राइट हो जाएंगे। आगे बढ़िए, नेक्स्ट है यहाँ पे निम्नलिखित को ध्यान में रखते हुए मानचित्र को बड़े से छोटे मापक के क्रम में व्यवस्थित करना है। मापक के क्रम में यहाँ से पूछा गया है, तो चलिए इनको व्यवस्थित कर लीजिए। कौन सा हो जाएगा यहाँ पे आप लोगों का। सबसे पहले यहाँ पे भूकर मानचित्र दिया गया है, दूसरे पे आपका स्थलाकृतिक मानचित्र दिया गया है, फिर आपका दीवार मानचित्र, उसके बाद में ग्लोब मानचित्र दिया गया है। तो देखिए अगर देखा जाए तो ये पहले से ही सीक्वेंस में लगे हुए हैं। यहाँ पे अपन लोगों को फेरबदल नहीं करना है, अपनी चतुराई नहीं फैलानी है। सबसे पहले आपका भूकर मानचित्र होगा मापने के आधार पर, उसके बाद में उससे बड़ा आपका स्थलाकृतिक मानचित्र हो जाएगा, उसके बाद में दीवार मानचित्र और सबसे एंड में आपका ग्लोब आता है। ठीक है, ए बी सी डी जहाँ पे हो उसको करेक्ट कर लेना और चुपई आगे बढ़ जाना। ये भी आप लोगों का पूछा गया है दोनों शिफ्ट में, दिसंबर 2020 में भी, जून 2021 में भी। यहाँ से बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं और आगे भी पूरी पूरी संभावना है।
चलिए देख लीजिए यहाँ पर क्या दिया गया है। इसकी व्याख्या में मानचित्र को बड़े से छोटे मापक पर भूकर मानचित्र, स्थलाकृतिक मानचित्र, दीवार मानचित्र एवं ग्लोब में व्यवस्थित करते हैं। पूरे देश के तत्कालीन मानचित्रों को बनाने के लिए गहन स्थलाकृति सर्वेक्षण सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में सर्वे ऑफ इंडिया इसकी स्थापना के साथ में किया गया, जिसके चरम बिंदु के रूप में सत्रह सौ पिचासी में हिंदुस्तान का मानचित्र बन करके तैयार हुआ। तो कब बना था अपना मानचित्र? सत्रह सौ पिचासी में बना था, याद रखिएगा। आगे बढ़िए। चलिए फिर से आपका वही क्वेश्चन, दिसंबर 2020 जून 2021। किसी भी विषयक नक्शा में निम्नलिखित में से किन पद्धतियों का उपयोग घटनाओं की मौजूदगी, इसकी स्थानिक प्रतिरूप, वितरण एवं फैलाव को दर्ज करने के लिए किया जाता है? सममान रेखा मैपन मैपिंग, आइसोलाइन मैपिंग, कोरोप्लेथ मैपिंग या फिर बिंदु विधि मैपिंग। कौन सा होगा यहाँ पे आंसर कीजिए, फटाफट से कीजिए आप लोग, जल्दी कीजिए। तो देखिए यहाँ पे जो आपका बात किसकी कर रहा है, ये घटनाओं की मौजूदगी, इसकी स्थानिक प्रतिरूप, वितरण एवं फैलाव को दर्ज करने के लिए किया जाता है, तो वो आपका बिंदु विधि मैपिंग हो जाएगा। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए, इसकी व्याख्या देख लीजिए। किसी भी विषयक नक्शा में बिंदु विधि जो मैपिंग होती है, इसका उपयोग घटनाओं की मौजूदगी, इसकी स्थानिक प्रतिरूप, वितरण एवं फैलाव को दर्ज करने के लिए किया जाता है। इसी प्रकार जो सममान रेखा मानचित्र होता है, इसमें किसी वस्तु के समान मूल्य या फिर घनत्व वाले स्थान को मिलाने वाली रेखाएं होती हैं। जो कोरोप्लेथ है, इसमें भिन्न भिन्न घनत्व वाली छायाओं के द्वारा किसी वस्तु की प्रति इकाई क्षेत्र, औसत संख्या, प्रतिशत मूल्य जैसे कि जनसंख्या को प्रति वर्ग किलोमीटर में घनत्व में प्रदर्शित किया जाता है, तो वो आपका कोरोप्लेथ मैप होता है। ठीक है, आप लोगों ने अगर मास्टर्स किया होगा तो वहाँ पे आप लोगों ने यह मैप बनाए होंगे जब आपका प्रैक्टिकल हुआ होगा, तो आपको पता होगा कि बिंदु विधि कहाँ पे यूज हुआ था और जो कोरोप्लेथ है वो कहाँ पे यूज हुआ था, हम लोगों ने बनाया हुआ है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कथन एक कथन दो में दिया गया है। पहला यहाँ पे कह रहा है कि फोटोग्राफ मूलतः एनालॉग रूप में तैयार होते हैं। दूसरा कह रहा है कि जो इमेज होते हैं ये डिजिटल रूप में तैयार होते हैं। तो कहाँ तक ये सही है बताइए आप लोग। तो दोनों ही यहाँ पे क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे कि जो फोटोग्राफ होते हैं ये एनालॉग फॉर्म में तैयार होते हैं और जो इमेज होती हैं वो डिजिटल रूप में तैयार होती हैं। ठीक है, एक और दो दोनों सही हो जाएंगे, ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, सेम क्वेश्चन पूछा गया है दोनों शिफ्ट में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कार्टोग्राफी के निम्नलिखित विधियों में से किस में अंतर्वेशन का प्रयोग किया जाता है? वर्णमातृ विधि में, सममान रेखा विधि में, वर्ण वणिकता विधि में या फिर वर्ण प्रतीकी विधि में। किसमें किया जाता है अंतर्वेशन का प्रयोग, बताइए आप लोग। अगर आंसर आ रहा है तो कमेंट कीजिए। इसका जो प्रयोग है वो किया जाता है सममान रेखा विधि में, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए व्याख्या देख लीजिए क्या है सममान रेखा विधि। अभी भी अपन लोगों ने पढ़ा था, लेकिन आगे भी इसमें दिया गया है। क्या हो रहा है ये, चलिए। समान रेखा विधि मानचित्र पर किसी वस्तु के समान मूल्य या फिर घनत्व वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखाएं, इनको सममान रेखा विधि कहते हैं। जैसे कि समदाब रेखाएं हो जाएंगी, समवर्षा रेखाएं हैं, समताप रेखाएं हैं, समोच्च रेखाएं हैं, समलवण रेखाएं हैं आदि भिन्न भिन्न प्रकार की सममान रेखाएं होती हैं। सम्मान रेखा विधि का प्रयोग जलवायु के तत्व जैसे कि तापमान, वर्षा, वायुमंडलीय दाब, पवन वेग, इन सब के वितरण को दिखाने के लिए किया जाता है। इसके अतिरिक्त जो लवणता का वितरण है, भूकंपों के प्रभाव क्षेत्र हैं, किसी निश्चित स्थान से अन्य स्थान को जाने लगने वाले समय हैं, इनको भी सम्मान रेखाओं के द्वारा दिखाया जाता है। सम्मान रेखा के अंतर्गत अंतर्वेशन का प्रयोग किया जाता है। चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट है यहाँ पे भारतीय उपग्रह भूनिरीक्षण उपग्रह तीन ई ओ एस थर्ड जो एक सुदूर संवेदी उपग्रह है, कब प्रक्षेपित किया गया था? 28 फरवरी 2021 को, 3 मार्च 2021 को, 18 अगस्त 2021 को या फिर 11 दिसंबर 2021 को। कब इसको प्रक्षेपित किया गया था? तो ये आपका जो भारतीय उपग्रह की बात कर रहा है, ये प्रक्षेपित किया गया था 12 अगस्त 2021 को। सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। देख लीजिए इसकी व्याख्या। भारतीय उपग्रह भूनिरीक्षण उपग्रह थर्ड जो एक सुदूर संवेदी उपग्रह है, जिसको इसरो ने श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से G S L V F ten rocket के द्वारा 12 अगस्त 2021 को प्रक्षेपित किया गया था। लेकिन मिशन पूरा होने से 10 सेकंड पहले ही क्या हुआ, तकनीकी खराबी के कारण मिशन जो था वो फेल हो गया। आगे देखिए यहाँ पे अर्थ ऑब्जर्वेशन, भू अवलोकन भू निरीक्षण का एक केंद्रीय पहलू है जो आंकड़ों को अर्जित करता है। भू अवलोकन हमारे ग्रह पृथ्वी के भौतिक, रासायनिक, जैविक एवं ज्यामितीय विशेषताओं के बारे में सूचनाओं को एकत्र कर हमें प्राकृतिक एवं सांसारिक पर्यावरण के परिवर्तनों के स्तर पर प्रबोधन या फिर रिकॉर्ड करने में सहायता प्राप्त करता है। जो पृथ्वी अवलोकन है, उपग्रह एक ऐसा उपग्रह है जिसे अपने कक्षा से पृथ्वी के अवलोकन के लिए इस्तेमाल या फिर डिजाइन किया गया है। इसमें जासूसी उपग्रह, पर्यावरणीय निगरानी, मौसम विज्ञान, कार्टोग्राफी, ये सभी उपग्रह शामिल हैं। इन उपग्रहों का उपयोग सैन्य तथा गैर सैन्य कार्यों के लिए किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे नीचे दो कथन दिए गए हैं जिसमें असर्शन एवं रीजन के रूप में दिया गया है। पहला कथन है यहाँ पे सुदूर संवेदन एवं भौगोलिक सूचना तंत्र दोनों ही स्थानीय महत्व के तत्वों के विश्लेषण से संबंधित होते हैं। ठीक है, रीजन इसमें दिया गया है सुदूर संवेदन एवं भौगोलिक सूचना तंत्र स्थानिक आंकड़ों के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। तो यहाँ पे नीचे ऑप्शंस दिए गए हैं, उनको देख लीजिए। ए और आर दोनों सही हैं एवं आर ए की सही व्याख्या करता है। दूसरा यहाँ पे ए और आर दोनों सत्य हैं, परंतु जो आर है ए की सही से व्याख्या नहीं करता। ए सही है आर गलत है, या फिर आर सही है ए गलत है। बताइए इसका आंसर क्या होगा, आप लोग कमेंट कीजिए। तो यहाँ पे अभी कथन दिया गया है उसके हिसाब से देखिए, जो सुदूर संवेदना है एक भौगोलिक सूचना तंत्र दोनों ही स्थानीय महत्व के तत्वों के विश्लेषण से संबंधित होते हैं। ये सही हो जाएगा आप लोगों का। रीजन इसमें सुदूर संवेदन और भौगोलिक सूचना तंत्र स्थानिक आंकड़ों के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। रीजन भी सही दिया गया है यहाँ पे, तो ए और आर दोनों सही हो जाएंगे और इनकी व्याख्या भी सही हो जाएगी। ठीक है, नीचे यहाँ पे व्याख्या दी गई है उसको देख लीजिए। सुदूर संवेदन एवं भौगोलिक सूचना तंत्र दोनों ही स्थानीय महत्व के तत्वों के विश्लेषण से संबंधित हैं। क्यों? क्योंकि जो सुदूर संवेदन और भौगोलिक सूचना सूचना तंत्र दोनों ही स्थानिक आंकड़ों के महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं। सुदूर संवेदन का अर्थ किसी दूर स्थित घटना, वस्तु या फिर धरातल के बारे में सूचनाओं, आंकड़ों से प्राप्त करना।
दूसरे शब्दों में यह कहा जा सकता है कि तरंग दैर्ध्य से, तरंग दैर्ध्य के पराबैंगनी से लेकर के रेडियो प्रभाव तक आंकड़े को स्पष्ट करने की व्यवहार्यता या फिर अभ्यास को सुदूर संवेदन कहते हैं। जब क्या होती है, जो तरंग दैर्ध्य होती है उसको पराबैंगनी से वापस जब रेडियो के पास तक आती है, उनको जो आंकड़े स्पष्ट होते हैं वो कौन करता है, सुदूर संवेदन करता है। ठीक है, जब आप टेलीफोन वगैरह यूज़ करते हैं वो आपकी तरंग दैर्ध्य कहाँ तक जाती हैं आपको पता होगा, आयन मंडल मंडल तक वो पहुँचती हैं, वहाँ से वापस होके आपको फीडबैक देती हैं। ठीक है, हम संवेदक पर अंकित परावर्तित प्रकाश के आवेशों के विश्लेषण करते हैं। तत्पश्चात प्राप्त आंकड़ों तथा प्रतिबिंबों के माध्यम से किसी भी स्थान, घटना या फिर वस्तु के संबंध में आवश्यक जानकारी प्राप्त कर निष्कर्ष तक पहुँचते हैं। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे और भी दिया गया है, इसकी व्याख्या काफ़ी बड़ी है, चलिए इसको भी देख लीजिए। जीआईएस कंप्यूटर आधारित एक ऐसा तंत्र है जिसके द्वारा वास्तविक संसार या फिर पृथ्वी के धरातल के आंकड़ों या सूचनाओं की प्राप्ति, संग्रह, प्रक्रियन, परिचालन, विश्लेषण, व्यवस्थीकरण आदि को प्रदर्शित किया जाता है। भौगोलिक सूचना तंत्र आंकड़ों एवं सूचनाओं पर आधारित होता है तथा इसके आंकड़े के कई स्रोत वे स्वरूप होते हैं जिसका संबंध किसी स्थान या फिर समय विशेष पर घटित घटना एवं भू प्रत्यक्ष भूधरातली दशाओं में होता है। स्पष्ट होता है कि यहाँ पर कथन एक एवं कथन दो दोनों सही हैं, कारण भी उनका दिया गया है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन वर्णक्रम सुदूर संवेदन तकनीक में निर्वनीकरण का पता लगाने के लिए सबसे उपयुक्त होता है? तापीय अवरक्त, दृश्य वर्णक्रम 0.5 म्यू, दृश्य वर्णक्रम 0.4 म्यू, फॉल्स कलर कंपोजिट। तो यहाँ पे किस पता किसका लगा रहा है? निर्वनीकरण का पता लगाने के लिए सबसे उपयुक्त तकनीक कौन सी मानी जाती है? अगर आप लोग को पता है तो बताइए। तो यहाँ पे जो सबसे उपयुक्त तकनीक होगी वो आपकी फॉल्स कलर कंपोजिट हो जाएगी, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए इसकी व्याख्या। यह दृश्यमान लाल, हरे, नीले रंगों के घटकों के अलावा अन्य बैंड का उपयोग करके उत्पादित बहुत स्पेक्ट्रम छवि का प्रतिनिधित्व करती है तथा ये हमें उन तरंग दैर्ध्य की कल्पना करने की अनुमति देता है जिन्हें मानव आंखों से नहीं देखा जा सकता, जैसे कि निकट अवरक्त होता है। फॉल्स कलर कंपोजिट कई अलग अलग विशेषताओं को उजागर कर सकते हैं, जैसे कि एनआईआर में स्वस्थ वनस्पति के ऊपर दिखाया गया फॉल्स कलर कंपोजिट चमकदार लाल दिखाई देता है, जो कि अपन लोगों को नहीं दिखता है। ठीक है, क्योंकि क्या होता है, वे हरे रंग की तुलना में अधिक निकट परावर्तित होते हैं। फॉल्स कलर कंपोजिट में मिश्रित वनस्पति चमकीली हरी दिखाई देती है। नंगी जमीन जो होती है वो लाल दिखाई देती है, जैसे अपन लोगों को मिट्टी वाली दिखाई देती है उसमें कैसी दिखाई देती है, लाल दिखाई देती है। बर्फ जो होती है चमकीली नीली दिखाई देती है। अतः यह कहा जा सकता है कि जो निर्वनीकरण है इसका पता लगाने के लिए सबसे जो उपयुक्त सुदूर संवेदन तकनीक होगी वो फॉल्स कलर कंपोजिट हो जाएगी। ठीक है, आगे बढ़िए। नेक्स्ट है यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन एक द्विचरीय सहसंबंध विधि नहीं है पूछा गया है। तो यहाँ पे देखिए कौन सी नहीं होगी, कार्ल पियर्सन की गुणांक विधि, स्पीयरमैन की कोटि सहसंबंध विधि, आंशिक सहसंबंध विधि या फिर न्यूनतम वर्ग विधि द्वारा अगणित सहसंबंध विधि। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है बताइए। तो देखिए द्विचरीय सहसंबंध विधि नहीं पूछा गया है, तो यहाँ पे आप लोगों की एक ही विधि बचती है इनमें से, आंशिक सहसंबंध विधि, बाकी की सभी द्विचरीय सहसंबंध विधि हो जाएंगे। सी ऑप्शन करेक्ट है। देखिए यहाँ पे व्याख्या दी गई है। विभिन्न चरों के मध्य में पारस्परिक संबंध के अध्ययन में करने वाली जो सांख्यिकी विधि है इसको सहसंबंध विधि कहते हैं। जब एक चर के मूल्य में वृद्धि हो या फिर कमी होने से दूसरे चर के मूल्य में भी वृद्धि या फिर कमी हो जाती है तो दोनों के बीच में संबंध को पारस्परिक सहसंबंध बोला जाता है। ठीक है, सहसंबंध को मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें आप लोगों के कौन-कौन से होते हैं, धनात्मक या फिर ऋणात्मक सहसंबंध, रेखीय या फिर आपका चक्र रेखीय सहसंबंध, सरल आंशिक बहुगुणी सहसंबंध। अब यहाँ पे आंशिक सहसंबंध क्या है इसके बारे में जान लीजिए। जब दो से अधिक चर मूल्यों का अध्ययन किया जाता है तो उनमें से केवल दो चर के मूल्यों के पारस्परिक संबंध की ही गणना की जाती है, बाकी के चर की गणना यहाँ पर नहीं की जाती है। अन्य चर के मूल्यों के प्रभाव को स्थायी मान लिया जाता है। तो इस प्रकार के सहसंबंध को कैसा कहा जाता है, आंशिक सहसंबंध कहा जाता है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। इससे पहले भी दिया गया है। कार्ल पियर्सन की गुणांक विधि, स्पीयरमैन की सहसंबंध विधि तथा न्यूनतम वर्ग विधि, इनके द्वारा अगणित सहसंबंध विधि, ये सभी कैसी हो जाएंगी, द्विचरीय सहसंबंध विधि है, जबकि जो आंशिक सहसंबंध विधि है वो द्विचरीय नहीं है। चलिए आगे बढ़ेंगे।
प्रदर्शन भिन्न एक अनुपात पचास हजार पर बने एक मानचित्र को दो गुना बड़ा किया जाता है। विस्तारित मानचित्र का मापक क्या होगा? एक अनुपात पचास, यहाँ पे बड़ा किया गया है, ठीक है, एक अनुपात पचास होगा, एक अनुपात पच्चीस हजार होगा, या फिर आपका एक अनुपात एक लाख होगा, या एक अनुपात दस हजार होगा। देखिए जब अगर हम बड़ा करेंगे तो उसको डिवाइड कर देते हैं, छोटा करते हैं तो उसको इंटू कर देते हैं दो से। तो यहाँ पे बड़ा किया गया है तो एक अनुपात पचास पच्चीस हो जाएगा। बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। मापनी कितनी होगी? एक अनुपात पच्चीस हजार की मापनी हो जाएगी। आगे देखिए इसकी व्याख्या तो दी ही छोटी सी दी गई है, वो आपको बता दी गई है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे संपूर्ण ग्लोब के लिए गाल प्रक्षेप में भूमध्य रेखा की लंबाई कितनी बड़ी बनाई जाती है? भूमध्य रेखा की वास्तविक लंबाई के बराबर या फिर 45 डिग्री अक्षांश रेखा की लंबाई के बराबर, भूमध्य रेखा के वास्तविक लंबाई की आधी या फिर 60 डिग्री अक्षांश रेखा की लंबाई के बराबर बनाई जाती है। तो ये ग्लोब की बात कर रहा है, ग्लोब पर जो भूमध्य रेखा है उसकी लंबाई कितनी होती है, उसकी देखिए जो लंबाई होती है ग्लोब पर वो होती है 45 डिग्री अक्षांश रेखा की लंबाई के बराबर होती है। बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, व्याख्या देख लीजिए। गाल प्रक्षेप क्या है? एक संशोधित बेलनाकार प्रक्षेप है। इस प्रक्षेप में प्रत्येक अक्षांश वृत्त की लंबाई 45 डिग्री अक्षांश रेखा की लंबाई के बराबर होती है। इस प्रक्षेप में अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर में क्या होती है, बढ़ती जाती है। जब आप लोग जाएंगे भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर में तो यहाँ पे जो दूरी होगी वो बढ़ती है, जबकि जो देशांतर रेखाएं इनके बीच का अंतराल एक समान ही रहता है। यह प्रक्षेप न तो यथाकृतित यथाकृतित है और न ही समचेत्र है। इसमें दिशा का भी शुद्ध प्रदर्शन नहीं होता है। यह प्रक्षेप विधि के सामान्य मानचित्रों के लिए विशेष रूप से उपयोगी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। निम्न में से कौन एक जीआईएस मॉडलिंग का परिणाम नहीं है? द्वय प्रतिरूप, सूचक प्रतिरूप, प्रतिगमन प्रतिरूप या फिर आपका प्रतिष्ठित प्रतिरूप होगा। कौन सा नहीं है यहाँ पे? आंसर कीजिए फटाफट से। जीआईएस मॉडलिंग का परिणाम नहीं होगा तो वो आपका प्रतिष्ठित प्रतिरूप है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। व्याख्या देख लीजिए। प्रतिष्ठित प्रतिरूप जीआईएस मॉडलिंग का परिणाम नहीं है। मॉडलिंग जीआईएस में एक शक्तिशाली संवेदनशील यंत्र की भांति कार्य करता है। इसमें आंकड़ों के तर्कों की क्रमिक प्रक्रिया की जाती है। इसमें एक चर से दूसरे चर में संबंध स्थापित किया जाता है। मॉडलिंग के द्वारा सामान्यीकरण, विशिष्टीकरण तथा भविष्यवाणी की जा सकती है। इसी प्रकार मॉडलिंग के द्वारा जटिल संरचना वाले आंकड़ों को सरलीकृत कर प्रक्रिया के अनुरूप ढालकर किसी अवयव या फिर चर के भविष्य की प्रवृत्ति निर्धारित की जा सकती है। ठीक है, आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन एक चिन्ह आंकड़ों को नहीं दर्शाता है? स्थानिक ऊंचाई आंकड़ों की बात कर रहा है ये। तल चिन्ह, समोच्च रेखा या फिर आपका त्रिभुज स्टेशन। तो आंकड़ों को यहाँ पे कौन नहीं दर्शाता है पूछा गया है, तो वो आपका समोच्च रेखाएं हो जाएंगी। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समोच्च रेखाएं कौन सी होती हैं? जो समान ऊंचाई को मिलाने वाली रेखाएं होती हैं उनको समोच्च रेखाएं कहा जाता है। चलिए यहाँ पे इसकी व्याख्या दी गई होगी। हम्म, समोच्च रेखाएं क्या होती हैं? धरातल के समान ऊंचाई वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखाएं हैं, इनको समोच्च रेखाएं कहा जाता है। तल चिन्ह, तल चिन्ह द्वारा दीवार, खंभों आदि पर अंकित किसी चिन्ह की समुद्र तल से ऊंचाई प्रदर्शित की जाती है। स्थानिक ऊंचाई मानचित्र में धरातल के किसी स्थान की समुद्र तल से ऊंचाई प्रदर्शित करने वाले बिंदु को स्थानिक ऊंचाई कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। भौगोलिक सूचना प्रणाली जीआईएस का आरंभ प्रारंभ हुआ था, कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ अंठावन में या फिर उन्नीस सौ साठ में। तो इसका कब हुआ था आरंभ जीआईएस का? आप लोग को पता है कि आंसर कीजिए। तो यहाँ पे देखिए जीआईएसएस का प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ साठ में, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। व्याख्या देख लीजिए। जीआईएस का अध्ययन उन्नीस सौ साठ से प्रारंभ हुआ था। भौगोलिक सूचना प्रणाली एक ऐसी प्रणाली है जो सभी प्रकार के डेटा का निर्माण, प्रबंध, विश्लेषण और मानचित्रण करती है। यह डेटा को मानचित्र से जोड़ता है या किसी स्थान को सभी प्रकार की वर्णनात्मक जानकारी के साथ में एकीकृत भी करती है। ठीक है, आगे बढ़िए। डीबीएमएस का तात्पर्य है आंकड़ा आधारित विनिर्माण प्रणाली, आंकड़ा आधारित प्रबंधन प्रणाली, आंकड़ा आधारित प्रबोधन प्रणाली या फिर आंकड़ा आधारित मिश्रित प्रणाली। तो बताइए क्या हो जाएगा? डीबीएमएस जो इसका पूरा नाम होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। ठीक है, तो इसमें क्या ऑप्शन आप लोगों का सही होता है? इसका जो सही तात्पर्य हो जाएगा वो आंकड़ा आधारित प्रबंधन प्रणाली हो जाएगा। हिंदी में दिया गया है, इंग्लिश में आप लोग याद रखना, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। ठीक है, देख लीजिए व्याख्या इसके यहाँ पे दिया गया है। डीबीएम का पूरा नाम डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम तीन शब्दों से मिलकर के बना है, जिसमें डेटाबेस आंकड़ों को अत्यधिक मात्रा में एकत्रित करना, मैनेजमेंट आंकड़ों का प्रबंधन करना, सिस्टम यानी कि आंकड़ों को प्रबंधित करने वाली प्रणाली सॉफ्टवेयर होता है। ठीक है, आगे बढ़िए।
राजस्व मानचित्र की सहायता से प्राय क्या प्रदर्शित होता है? सांस्कृतिक विशेषताएं, भूमि उपयोग, नगर आकृति या फिर खनिज संसाधन। क्या होता है प्रदर्शित, बताइए आप लोग। ये बात कर रहा है राजस्व मानचित्र की, तो यहाँ पर जो प्रदर्शित होना चाहिए भूमि उपयोग होगा। बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ये व्याख्या दी गई है। राजस्व मानचित्र की सहायता से प्राय भूमि उपयोग को प्रदर्शित किया गया है। राजस्व मानचित्र बृहत मापनी पर बनाया जाता है। इसमें किसी ग्राम का मानचित्र, खेतों की सीमाएं, मार्ग कुएं, जलाशय, सार्वजनिक स्थान के रूप में होने वाले भू उपयोग को दर्शाया जाता है। भू राजस्व एवं कर वसूली के लिए इस प्रकार के मानचित्रों का निर्माण सरकार के द्वारा कराया जाता है। यह नगर नियोजन एवं भू नियोजन के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। आप लोग भी अपने ग्राम का नक्शा देख सकते हैं, खेतों का नक्शा देख सकते हैं। आपके यहाँ का जो लेखपाल होगा उससे जाइए बात कीजिए, वो निकाल के दे देगा। ठीक है, आगे बढ़िए। निम्नांकित में से किसने प्रथम बार फोटोग्रामेट्री शब्द का प्रयोग किया था? हॉक ने, ए मेडेन बोयर के द्वारा, एस फिंसर बोल्डर के द्वारा या फिर एफ स्टोल्ज के द्वारा। आंसर क्या होगा इसका, फटाफट से कीजिए। तो जो सबसे पहले फोटोग्रामेट्री शब्द का प्रयोग किया गया था वो किया गया था ए मेडेन बोयर के द्वारा। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। व्याख्या देख लीजिए। फोटोग्रामेट्री शब्द का सबसे पहले प्रयोग जो किया गया था ए मेडेन बोयर ने किया था। फोटोग्रामेट्री भौतिक वस्तुओं एवं पर्यावरण के बारे में विश्वसनीय जानकारी प्राप्त करने का विज्ञान एवं तकनीक है, जो फोटोग्राफिक छवियों और विद्युत चुंबकीय उज्ज्वल इमेजनरी और अन्य घटनाओं के पैटर्न के रिकॉर्ड करने, मापने और व्याख्या करने की प्रक्रिया के माध्यम से है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आज का सेशन। और ये सेशन कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। ज़रूर इसमें थोड़ी सी एनर्जी कम रही थी पर कोई दिक्कत नहीं है, दो से तीन दिन में एनर्जी हो जाएगी कंप्लीट। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। और सभी क्वेश्चंस के आप लोग आंसर कीजिएगा, जितने भी क्वेश्चन देखे हैं आप लोगों ने उन सभी के आंसर आप लोग कीजिएगा और इसको एक से दो बार दीजिएगा, क्यों देखिएगा, क्योंकि इसमें क्या है बहुत इंपॉर्टेंट है आपका ये वाला सेशन। जीआईएस अगर आप लोग यहाँ से कर जाएंगे, क्योंकि मेरे पास क्वेश्चन आप लोगों के जीआईएस के ही कम से कम 200 से 250 क्वेश्चन हैं, उनको आप लोग कर जाएंगे तो आपकी कंप्लीट जीआईएस यहाँ से हो जाएगी। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। अगर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करेंगे और अपने फ्रेंड्स को शेयर करेंगे। ठीक है, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।
निम्न में से कौन एक मापनी का प्रकार नहीं है? रेखात्मक, कथनात्मक, भिन्नात्मक या फिर व्याख्यात्मक। तो कौन नहीं है यहाँ पे मापनी का प्रकार? तो देखिए यहाँ पे जो रेखात्मक होता है, कथनात्मक होता है, भिन्नात्मक होता है, ये तीनों ही क्या होते हैं? मापनी के प्रकार होते हैं। लेकिन जो आपका व्याख्यात्मक दिया हुआ है ये कैसा है? ये मापनी का प्रकार नहीं है। ठीक है, चलिए देखिए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। ऑप्शन डी करेक्ट कर लीजिए। व्याख्या देखिए इसकी। व्याख्यात्मक विधि क्या है? मापनी का प्रकार नहीं होता है। मानचित्र में प्रदर्शित किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की दूरी तथा धरातल पर उन दो बिंदुओं के बीच की वास्तविक दूरी के अनुपात को उस मानचित्र की क्या कहा जाता है? मापनी कहा जाता है। ये दूरी हो गई, ये दूरी हो गई, और इस यहाँ की दूरी कितनी है? मान लीजिए एक किलोमीटर है, और मापनी पर हमने कितना दर्शाया है? इतना दर्शाया। तो ये जो वास्तविक दूरी होगी वो क्या होती है? मापनी होती है। ठीक है, मानचित्र पर मापनी प्रदर्शित करने की तीन विधियां होती हैं, आरेखी विधि, कथनात्मक विधि, निरूपक या फिर भिन्नात्मक विधि। ठीक है, तो आपकी कौन सी विधि नहीं थी? व्याख्यात्मक कोई विधि नहीं थी, बाकी की तीनों विधि ये थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर। निम्नलिखित में से कौन सा एक मापक का प्रकार नहीं है? वर्णीय, कर्णवत, तुलनात्मक या फिर शंक्वाकार। तो एक मापक का प्रकार नहीं है पूछा गया है, कौन सा ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट होगा? शंक्वाकार जो है वो कोई मापक का प्रकार नहीं है, बाकी के आपके वर्नियर है, कर्णवत है, तुलनात्मक है, ये सभी क्या हो जाएंगे? मापक के प्रकार हो जाएंगे। चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए, इम्पोर्टेंट है। शंक्वाकार मापक का प्रकार नहीं है, ये वही है व्याख्या जो अभी अपन लोगों ने पढ़ी हुई है। मानचित्र पर जो मापनी होती है प्रदर्शित करने की तीन विधियां होती हैं, जिसमें आप लोगों ने जाना था कथनात्मक विधि, निरूपक विधि एवं आरेखी विधि। आरेखी या फिर आलेखी मापनी के प्रकार कौन-कौन से होते हैं उनको जान लीजिए। यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे सरल मापनी, वर्नियर मापनी, तुलनात्मक मापनी, वर्गमूल मापनी, विकर्ण मापनी, घनमूल मापनी एवं आपकी ढाल मापनी। ये सब क्या हो जाएंगे? आरेखी के अंतर्गत आ जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट है यहाँ पे यथाकृतिक प्रक्षेप दर्शाने के लिए उपयुक्त है क्या है यहाँ पे? वायु दिशा, महासागरीय धारा, परिवहन या फिर यह सभी हो जाएंगे। आंसर कीजिए आप लोग का क्या होगा यथाकृतिक प्रक्षेप दर्शाने के लिए। देखिए वायु दिशा भी आवश्यक है, महासागरीय धारा भी उपयुक्त है, परिवहन मार्ग भी। तो यहाँ पे ऑप्शन आप लोगों का डी करेक्ट हो जाएगा, यह सभी करेक्ट है। ठीक है, चलिए व्याख्या देखिए इसकी।
वायु की दिशा, महासागरीय धारा एवं परिवहन मार्ग, इन सभी को दर्शाने के लिए यथाकृतिक प्रक्षेप का उपयुक्त होता है। प्रकाश या फिर ज्यामितीय विधि द्वारा समतल सतह पर निर्मित अक्षांश व देशांतर रेखाओं के जाल या फिर भूग्रिड को मानचित्र प्रक्षेप कहा जाता है। इस तरीके से ये क्या बना होता है, जाल, ग्रिड, पिक्सल्स, ये सभी बने होते हैं, जिसको क्या बोला जाता है, मानचित्र प्रक्षेप कहा जाता है। गोलाकार पृथ्वी या फिर उसके किसी बड़े भूभाग को समतल सतह पर मानचित्र बनाने के लिए मानचित्र प्रक्षेप का उपयोग किया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा, ग्लोब देखा होगा या फिर आपने मैप देखा है, ये सभी क्या होते हैं, मानचित्र प्रक्षेप होते हैं। अब बात आती है यथाकृतिक प्रक्षेप की, तो इसमें क्या है, मानचित्र पर किसी क्षेत्र की वह आकृति आती है जो उस क्षेत्र के ग्लोब पर है। ठीक है, ये क्या है, ग्लोब पर गोल तरीके से मिलता है आप लोगों को और मानचित्र पर सीधे प्लेन तरीके से मिलता है, तो उस मानचित्र प्रक्षेप को यथाकृतिक प्रक्षेप कहा जाता है, यानी कि इस चौकोर में आपको मिल जाएगा। मर्केटर एवं त्रिविम प्रक्षेप यथाकृतिक प्रक्षेप के उदाहरण हैं, इनको याद रखिएगा। ये यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि यथाकृतिक प्रक्षेप के उदाहरण कौन-कौन से हैं, तो आपका मर्केटर है और एक आपका त्रिविम प्रक्षेप है, दोनों ही किसके उदाहरण हो जाएंगे, यथाकृतिक प्रक्षेप के। मानचित्र पर शुद्ध दिशा एवं शुद्ध आकृति प्रदर्शित करने के लिए यथाकृतिक प्रक्षेपों का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए देख लीजिए, यहाँ पर वायु की दिशा, महासागरीय धाराएं, परिवहन मार्ग, इन सभी में यथाकृतिक प्रक्षेप का प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट यहाँ पे है, एक इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की सबसे दीर्घ तरंग निम्न में से कौन सी है? दीर्घ पूछी गई है यहाँ पे, गामा है, इंफ्रारेड है, रेडियो है या फिर आपकी एक्सरे है। क्या ऑप्शन इसका करेक्ट होगा? तो सबसे दीर्घ पूछी गई है तो दीर्घ यहाँ पे आप लोगों की रेडियो तरंग हो जाएगी जो कि सबसे दीर्घ होती है। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौन कौन सी तरंग दैर्ध्य होती हैं यहाँ पे देख लीजिए, इनके क्रम भी देख लीजिए। रेडियो तरंग है, माइक्रोवेव है, इंफ्रारेड है, दृश्य प्रकाश है, पराबैंगनी, एक्सरे, उसके बाद में गामा किरण आती हैं। ठीक है, इनके सीक्वेंस याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। अभी आपका पीएचडी एग्जाम हुआ था जीवाजी यूनिवर्सिटी का ग्वालियर में, तो उसमें ये वाला क्वेश्चन आया था। चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सा एक यंत्र हवाई फोटोग्राफी में सामान्यतः प्रयुक्त नहीं होता है? स्टीरियोस्कोप, मल्टीप्लेक्स, डम्पी लेवल या फिर आपका पैरेलोक्सवार, कौन सा होगा यहाँ पे जो कि हवाई फोटोग्राफी में यूज नहीं होता है? तो यहाँ पे आपका डम्पी लेवल है जो कि हवाई फोटोग्राफ में प्रयुक्त नहीं होता है। इसका प्रयोग कहाँ पे किया जाता है ये व्याख्या में दिया गया है, देखिए यहाँ पे।
जो डम्पी लेवल है, इस यंत्र का उपयोग किया जाता है तल मापन हेतु, ठीक है। किसके लिए किया जाता है इसका? तल मापन के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। धरातल पर दिए गए बिंदुओं की आपेक्षिक ऊंचाई का निर्धारण तल मापन कहता है। जो भी धरातल है आपका, ये समतल मैदान है, यहाँ पे कहीं पर पहाड़ हो गई, कहीं पर प्लेटू हो गई, कहीं पर थोड़ा सा ऊंचा उठा हुआ स्थान है, तो इन सभी के ऊंचाई को निर्धारण करने के लिए, मापने के लिए जो अपन लोग यूज करते हैं वो होता है डम्पी लेवल। आगे यहाँ पे स्टीरियोस्कोप दिया गया है, तो इसको भी जान लीजिए क्या है यहाँ पे। स्टीरियोस्कोप या फिर इसको त्रिविमदर्शी कहा जाता है। अभी आप लोगों ने पढ़ा था, कमेंट में बताइए कि त्रिविमदर्शी ये किसका एग्जाम्पल है, ठीक है। अभी आपने पहले क्वेश्चन में इसका देखा हुआ है। त्रिविम का उपयोग अलग-अलग छवियों की एक त्रिविम जोड़ी को देखने के लिए किया जाता है, जो एक ही चित्र आयामी छवि के रूप में एक दृश्य बाएं और दाएं के दृश्यों को दर्शाते हैं। दो प्रकार का होता है, पहला होता है लेंस स्टीरियोस्कोप, दूसरा होता है दर्पण स्टीरियोस्कोप, ठीक है। मल्टीप्लेक्स जान लीजिए इसमें क्या होता है, ये आपके मॉल की बात नहीं कर रहा है। इस यंत्र का आविष्कार का श्रेय जाता है जर्मनी को। इस यंत्र से दो अतिव्यापित फोटो चित्र में से एक को लाल तथा दूसरे को नीले रंग से प्रक्षेपित कर इन्हीं रंगों के चश्मे से देखा जाता है, जिसे अतिव्यापित क्षेत्र उच्चावच के सदृश दिखाई देता है। तो इसमें क्या होता है, दो कलर होते हैं, नीला और लाल, उसी रंग के चश्मे बनवाए जाते हैं और उसी रंग से इसको, उन्हीं चश्मों से इसको देखा जाता है, ठीक है। ये आपका मल्टीप्लेक्स में है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। निम्नलिखित में से कौन सी देशांतर रेखा अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा मानी गई है? 180 डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री या फिर 90 डिग्री। तो यह तो आपका इजी क्वेश्चन है। किसको माना गया है? 180 डिग्री को माना गया है ना, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसको क्या माना गया है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा माना गया है। चलिए इसके बारे में भी जान लीजिए। 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा माना गया है। अठारह सौ चौरासी में संयुक्त राज्य अमेरिका के वाशिंगटन डीसी एक जगह है अमेरिका में, एक अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस का आयोजन हुआ और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किया गया, जो कि 180 डिग्री देशांतर रेखा के सहारे से गुजरती है। यह रेखा सीधी न होकर के 180 देशांतर से तीन बार विचलित है, यानी कि अपनी जगह से घूमी हुई है, क्योंकि स्थल से गुजरने पर वहां तिथियों के अलग-अलग होने की असुविधा उत्पन्न हो जाती है, इसलिए क्या हुआ है, तीन बार ये विचलित है अपने मार्ग से। चलिए आगे बढ़िए। समान दूरी पर खींची गई समोच्च रेखाएं इंगित करती हैं धीमा ढाल, तीव्र ढाल, सम ढाल या फिर उत्तम ढाल। तो बताइए समान दूरी पर जब रेखाएं खींची जाएंगी तो वो ऑब्वियसली सम ढाल ही होगा। सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट होना चाहिए। सभी के आंसर आप लोग कमेंट में करते जाएंगे अगर आपको आंसर आ रहे हैं तो, ठीक है। और क्वेश्चन पढ़ने की स्पीड रखिएगा।
चलिए, ये आपकी व्याख्या दी गई है। समान दूरी पर खींची गई समोच्च रेखाएं समढाल को इंगित करती हैं। समुद्र तल से धरातल पर समान ऊंचाई वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखाएं जो होती हैं उनको समोच्च रेखाएं कहा जाता है। मानचित्र में पास पास में खींची गई रेखाएं तीव्र ढाल को, दूर दूर स्थित रेखाएं कम ढाल को प्रदर्शित करती हैं। चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन एक परिच्छेदिकाओं का प्रकार नहीं है? संक्रम परिच्छेदिकाएं, सरल परिच्छेदिकाएं, मिश्र परिच्छेदिकाएं या फिर प्रक्षिप्त परिच्छेदिकाएं। बताइए कौन सा नहीं है इसमें निम्न परिच्छेदिकाओं का प्रकार। आंसर कीजिए अगर आप लोगों को आ रहा है तो। तो देखिए यहाँ पे जो आपका परिच्छेदिकाओं का प्रकार नहीं है वो आपकी सरल परिच्छेदिकाएं हो जाएंगी, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौन कौन सी परिच्छेदिकाएं होती हैं ये भी आप लोग व्याख्या में देखिए, यहाँ पर दी गई हैं। जो सरल परिच्छेदिकाएं हैं, परिच्छेदिकाओं का प्रकार नहीं है। किसी समोच्च रेखी मानचित्र में उच्चावच एवं ढाल को प्रदर्शित एवं स्पष्ट करने के लिए परिच्छेदिकाओं का प्रयोग किया जाता है। किसको? जो मानचित्र होता है उसमें जो आपके उच्चावच होते हैं, उच्चावच में आपके पर्वत, पठार, मैदान ये सभी आते हैं, तथा जो ढाल होती है उसको प्रदर्शन करने के लिए यहाँ पर परिच्छेदिकाओं का प्रयोग किया जाता है। चार प्रकार की परिच्छेदिकाएं होती हैं, जिसमें संक्रम परिच्छेदिकाएं यानी कि सीरियल प्रोफाइल्स, अध्यारोपित परिच्छेदिकाएं यानी कि आपकी सुपर इम्पोज्ड प्रोफाइल्स, प्रक्षिप्त परिच्छेदिकाएं एवं आपकी मिश्रित परिच्छेदिकाएं। ये सभी चार प्रकार हो गए परिच्छेदिकाओं के या फिर प्रोफाइल्स के। आगे बढ़िए, नेक्स्ट है यहाँ पे एक अनुपात पचास हजार माप पर बने मानचित्र पर एक सेंटीमीटर की दूरी धरातल पर कितने मीटर को प्रदर्शित करती है? एक सेंटीमीटर की दूरी यहाँ पे पूछी गई है, तो एक सेंटीमीटर की दूरी जो प्रदर्शित कर रही है पचास हजार का है, तो पाँच सौ किलोमीटर की सॉरी पाँच सौ मीटर की दूरी को ये प्रदर्शित कर रही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन एक बृहद मापक मानचित्र का उदाहरण है? बृहद मापक पूछा गया है यहाँ पे, भूसंपत्ति मानचित्र, दीवारी मानचित्र, एटलस मानचित्र या फिर कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए बृहद मापक जिसमें कि ज़्यादा माप नहीं ली जाएगी, किलोमीटर उसमें कम लिया जाएगा, तो वो आपका कैडस्ट्रल या फिर आपका भूसंपत्ति मानचित्र होता है जो कि बृहद मापनी का होता है। ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए दो दिए गए हैं। बृहद मापक कौन कौन से होते हैं जो आपके बृहद मापनी, लार्ज स्केल एवं लघु स्केल, लघु मापनी वाले यानी कि स्मॉल स्केल मापक हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे भूसंपत्ति जो मानचित्र है एवं स्थलाकृति मानचित्र, दोनों को याद रखिएगा, कैडस्ट्रल मैप एवं टोपोग्राफिकल मैप, इनको बृहद मापनी मानचित्र कहा जाता है। एवं जो आपके दीवारी मैप हैं और एटलस हैं, इनको लघु मानचित्र कहा जाता है, ठीक है, स्मॉल स्केल मैप कहा जाता है किस किस को, बॉल मैप को और एटलस मैप को। मापनी के आधार पर मानचित्रों का क्रम अगर पूछा जाए तो उसको भी याद रख लीजिए। भूसंपत्ति मानचित्र हो जाएगा, स्थलाकृति मानचित्र हो जाएगा, दीवारी मानचित्र हो जाएगा, उसके बाद में आप लोगों का एटलस मानचित्र। चारों का क्रम याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से किस एक क्रिया को आर्थिक मानचित्र पर प्रदर्शित किया जाता है? भूमि उपयोग, परिवहन, खनिज या फिर खनन, या फिर ये सभी हो जाएंगे। तो देखिए आर्थिक मानचित्र की बात है जिसमें आपका भूमि उपयोग भी आता है, परिवहन भी आता है और आपका खनिज या फिर खनन भी आता है। तो ये सभी क्या हो जाएंगे आपके आर्थिक मानचित्र हो जाएंगे, ठीक है। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए। आर्थिक मानचित्र पर भूमि उपयोग, परिवहन तथा खनिज इन सभी तथ्यों को प्रदर्शित किया जाता है। किसी मापनी से लघुकृत हुए आयामों के आधार पर संपूर्ण पृथ्वी या फिर उसके किसी भाग का चयनित संकेतात्मक सामान्य प्रदर्शन मानचित्र कहलाता है। प्रकार के आधार पर मानचित्रों के दो प्रमुख वर्गीकृत हैं, जिसमें भौतिक मानचित्र और आपका सांस्कृतिक मानचित्र, ठीक है। भौतिक में कौन-कौन से आ जाएंगे आपके, जो उच्चावच मानचित्र होते हैं वो आपके भौतिक में आएंगे। और भी यहाँ पे जैसे भूगर्भीय मानचित्र हो जाएंगे, जलवायु का अगर आप लोग निकालेंगे, मृदा का निकालेंगे, तो ये सभी किस में आ जाएंगे आपके भौतिक मानचित्रों में आएंगे। यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है, ये सभी किस में आ जाएंगे आपके भौतिक में आ जाएंगे। सांस्कृतिक में जो आते हैं उनको देख लीजिए। यहाँ पे सांस्कृतिक में राजनीतिक मानचित्र हो जाएगा और जनसंख्या मानचित्र हो जाएगा, आर्थिक मानचित्र है, परिवहन मानचित्र है, ये सभी सांस्कृतिक में आएंगे। आर्थिक मानचित्र, आर्थिक मानचित्र पर विभिन्न प्रकार की फसलों एवं विभिन्न खनिजों के उत्पादन, वितरण, उद्योग एवं बाजारों की स्थिति, व्यापार मार्ग एवं उत्पादों के प्रवाह एवं भूमि उपयोग को प्रदर्शित किया जाता है। ये किसमें किया जाता है? आर्थिक मानचित्र में। लेकिन ये जो आर्थिक मानचित्र है वो आता किसमें है? सांस्कृतिक में, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन एक लघु पैमाना मानचित्र है? तो बताइए, अभी आप लोगों ने लघु और बृहद दोनों देखे हुए हैं, तो कौन सा हो जाएगा? स्थलाकृतिक मानचित्र, भूखंड मानचित्र, अधिवास मानचित्र, आपका एटलस मानचित्र। तो देखिए जो लघु पैमाने में दो थे ना, तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एटलस मानचित्र कैसा हो जाएगा? लघु मापनी का या फिर लघु पैमाना मानचित्र हो जाएगा, ठीक है। व्याख्या देख लीजिए इसकी।
एटलस मानचित्र एक लघु पैमाने का मानचित्र है। लघु मान मानचित्र कौन कौन से होते हैं? भित्ति मानचित्र एवं एटलस मानचित्र, ठीक है। भित्ति मानचित्र क्या होते हैं इसको देख लीजिए। ये सामान्यतः बड़े आकार के कागज या फिर प्लास्टिक पर बनाया जाता है, जिसका उपयोग कक्षा में आप लोगों ने टंगा हुआ देखा होगा, व्याख्यान कक्ष के लिए होता है। इसकी मापनी स्थलाकृति मानचित्र से लघु लेकिन एटलस मानचित्र से बृहत होती है। जो आपका स्थलाकृति मानचित्र बनाया जाता है उससे तो ये छोटा होता है, लेकिन जो आपका एटलस बनता है, एटलस में पूरा विश्व आता है, उससे क्या बनता है, बड़ा होता है, ठीक है। आगे देखिए, जो आपका एटलस मानचित्र है इसमें क्या होता है, एटलस मानचित्र में लघु मान मानचित्र है, यानी कि इसमें सभी चीज़ों को बड़ा बड़ा पैमाना इसमें लिया जाता है, यानी कि किलोमीटर्स इसमें ज़्यादा लिए जाते हैं, जगह इसमें कम ली जाती है। ये मानचित्र बड़े आकार वाले क्षेत्रों को प्रदर्शित करते हैं तथा भौतिक एवं सांस्कृतिक विशेषताओं के सामान्य तरीके दर्शाते हैं। एटलस मानचित्र विश्व, महाद्वीप, देशों या फिर क्षेत्रों की भौगोलिक जानकारियों के आलेखी विश्वकोश हैं। सही तरीके से देखने पर ये मानचित्र हमें स्थिति, आकृति, अपवाह, जलवायु, वनस्पति, नगरों एवं शहरों के वितरण, जनसंख्या, उद्योगों की स्थिति, परिवहन तंत्र, पर्यटन, धरोहर आदि के संबंध में सामान्य जानकारी प्रदान करते हैं। आप लोगों ने मैप देखा होगा, जो आप एटलस है जब आप लेके आएंगे इसमें सभी आपको अलग-अलग से भी मिलता है। पहले आपको पूरा वर्ल्ड मैप मिलेगा और उसमें मोटे-मोटे सभी देशों के बारे में जानकारी होगी। फिर आप जाते जाएंगे आगे तो उसमें पर्टिकुलर देश के बारे में जानकारी मिलेगी। तो वही जिसमें आपको जलवायु, वनस्पति, नगर, शहर, उद्योग की स्थिति, परिवहन, पर्यटन, ये सभी देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, पुष्पभ्रूम क्रमवीक्षण स्कैनिंग ऑपरेशन सबसे पहले निम्नलिखित में से किस उपग्रह में किया था? भास्कर फर्स्ट में, टिरोस फर्स्ट में, लैंडसेट फर्स्ट में या फिर आपका स्पॉट फर्स्ट में। तो किसमें किया गया था ये? पुष्पभ्रूम की बात कर रहा है ये, पुष्पभ्रूम की, तो यहाँ पे आपका स्पॉट फर्स्ट हो जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले क्या किया गया था, इसका स्कैनिंग किया गया था। आगे बढ़िए, यहाँ के व्याख्या दी गई है, क्या है ये, इसके बारे में जान लीजिए। पुष्पभ्रूम क्रमवीक्षक बहुत सारे संसूचकों पर आधारित होता है, जिनकी संख्या विभेदन के कार्य क्षेत्र को क्षेत्रीय विभेदन से विभाजित करने पर प्राप्त संख्या के समान होती है। फ्रांस के सुदूर संवेदन उपग्रह है स्पॉट में लगे उच्च विभेदन दृश्य विकिरण मापी संवेदक का कार्य साठ किलोमीटर है, उसका क्षेत्रीय विभेदन बीस मीटर है। अगर हम साठ किलोमीटर या फिर छः हज़ार मीटर को बीस मीटर से विभाजित करेंगे तो हमें जो आंकड़ा प्राप्त होगा वो तीन हज़ार प्राप्त होगा, ठीक है। अर्थात स्पॉट में लगे एच आर वी फर्स्ट संवेदक में तीन हजार संसूचक लगाए गए। पुश ब्रूम स्कैनर में सभी डिटेक्टर पंक्ति में क्रमबद्ध होते हैं और प्रत्येक डिटेक्टर पृथ्वी के ऊपर अधोबिंदु दृश्य एवं दृश्य पर 20 मीटर के आयाम वाली परिवर्तित ऊर्जा का संग्रहण करते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट है यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में निष्क्रिय माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग का उपयोग किया जाता है? मृदा विज्ञान में, खनिज विज्ञान में, समुद्र विज्ञान में या फिर कृषि विज्ञान में। तो निष्क्रिय रिमोट सेंसिंग का माइक्रोवेव का बात कर रहा है ये, तो वो आप लोगों की समुद्र विज्ञान हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, व्याख्या देखिए इसकी। निष्क्रिय माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग के अनुप्रयोगों में मौसम विज्ञान, जल विज्ञान और समुद्र विज्ञान शामिल होता है। क्या क्या होता है इसमें? मौसम विज्ञान शामिल है, जल विज्ञान शामिल है और समुद्र विज्ञान, तीनों शामिल हो जाएंगे। तरंग दैर्ध्य के आधार पर वायुमंडल को माध्यम में रखकर मौसम विज्ञान वायुमंडलीय प्रोफाइलों को मापने और वातावरण में पानी और ओजोन सामग्री को निर्धारित करने के लिए निष्क्रिय माइक्रोवेव का उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। थीमेटिक मानचित्र तैयार करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी तकनीक विशेष रूप से संख्यात्मक डेटा का उपयोग करती है? प्रतीक विधि, बिंदु विधि, छायांकन विधि या फिर रंगक विधि। तो ये बात किसकी कर रही है? थीमेटिक मानचित्र के तैयार करने के लिए बोल रहा है, जिसमें संख्यात्मक डेटा का उपयोग करना है। तो वो आप लोगों का कौन सा होगा? छायांकन मानचित्र हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सी करेक्ट है यहाँ पे, व्याख्या देख लीजिए। थीमेटिक मानचित्र तैयार करने के लिए छायांकन विधि किसी थीम पर बनाया जाता है, ये विशेष रूप से संख्यात्मक डेटा का उपयोग करती है। थीमेटिक मानचित्र क्या होता है इसको जान लीजिए। यह मानचित्र किसी विशेष उद्देश्य के आधार पर बनाया जाता है, यानी कि थीम से समझ आ रहा होगा आप लोगों को, कोई उद्देश्य या पर्पज है उससे इसको बनाया जा रहा है। थीमेटिक है जो कि दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है, थीम प्लस मैप। थीम का अर्थ होता है उद्देश्य यानी कि पर्पज, और मैप का अर्थ होता है मानचित्र, अर्थात उद्देश्य युक्त मानचित्र को थीमेटिक मानचित्र कहा जाता है। यद्यपि प्रत्येक मानचित्र को किसी न किसी उद्देश्य के लिए ही बनाया जाता है, परंतु जिस मानचित्र में एक ही प्रकार का उद्देश्य हो, जैसे कि हमें सिर्फ वहाँ की वनस्पति वनस्पति दिखानी है, या फिर हमें सिर्फ नदियाँ दिखानी है, तो या फिर हमें वहाँ की जनसंख्या दिखानी है, जलवायु दिखानी है, मृदा दिखानी है, तो ये क्या हो जाएगा, एक ही चीज़ एक ही पर्पज को वहाँ पे दिखाया जा रहा है, तो ये थीम होती है। थीमेटिक मानचित्र जैसे कि यहाँ पे देखिए जनसंख्या है, जलवायु, भौमिकीय, मृदा, वनस्पति, इन सभी के वितरण को अगर प्रदर्शित करते हैं तो वो आपका थीमेटिक मानचित्र हो जाएगा।
आगे बढ़िए। एक प्रकार का दंडारेख जिसमें संपूर्ण मूल्य के विभाजन को दर्शाने के लिए स्तंभों को खंडों में विभाजित किया जा सकता है, वह कहलाता है क्या? युग्मित दंडारेख, विचलन दंडारेख या फिर आपका तुलनात्मक दंडारेख या फिर संयुक्त दंडारेख। क्या हो जाएगा इसका आंसर? यहाँ पे स्तंभों को खंडों में विभाजित किया जाता है, तो वो स्तंभों को अगर खंडों में विभाजित कर रहा है तो आपका संयुक्त दंडारेख हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, व्याख्या इसकी देख लीजिए क्या है मिश्र या फिर संयुक्त दंड आरेख। एक प्रकार का दंड आरेख है जिसमें कुल मान के विभाजन को दर्शाने के लिए सभी स्तंभों को खंडों में विभाजित किया जाता है। मिश्र दंडारेख या फिर आपका कंपाउंड बार डायग्राम ये कहलाता है। मिश्र या फिर संयुक्त दंडारेख क्या है, इसकी व्याख्या देख लीजिए। जब दो या फिर दो से अधिक आंकड़ों को एक ही दंड में दिखाया जाता है उसे मिश्र दंड आरेख कहा जाता है। इस आरेख में किसी भी आंकड़े की जानकारी हो जाती है तथा इसे विभाजित दंडारेख भी कहते हैं। इसे अकेला दंड के रूप में भी प्रदर्शित किया जाता है, मापक प्रतिशत द्वारा अथवा कुल आंकड़ों के रूप में बनाया जाता है। जब एक से अधिक दंड एक साथ बनाए जाते हैं तो खड़े दंड वर्टिकल होते हैं। कैसे होते हैं ये? वर्टिकल बनाए जाते हैं, खड़े बनाए जाते हैं। इसमें भी आंकड़ों को अवरोही क्रम में सजाया जाता है, यानी कि छोटे से बड़ा फिर बड़ा, इस तरीके से इसको सजाया जाता है। शेष को सबसे अंत में रखा जाता है, इसलिए इसका जो मापक है परसेंटेज में भी बनाया जाता है। किसमें बनाया जाता है? परसेंटेज में, यानी कि प्रतिशत में भी बनाया जाता है। क्षैतिज या फिर हॉरिजॉन्टल दंडारेख की चौड़ाई सुंदरता को ध्यान में रखते हुए एक इंच या फिर उससे अधिक भी हो सकती है, यानी कि ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है ऊपर, अधिक की जा सकती है। देश का नाम दंड के भीतर भी दिया जा सकता है अथवा सूची इंडेक्स बनाकर उसे अलग-अलग छायांकन कर दिया जा सकता है। विभिन्न देशों में किसी वस्तु का आयात निर्यात या फिर किसी फसल का उत्पादन तथा क्षेत्रफल आदि को सम्मिलित दंडारेख द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, जो कोई देश है उसकी वस्तु है उसका आयात निर्यात कितना हो रहा है, फसल है उसका उत्पादन कितना हो रहा है, कितना उसमें लागत लग रही है, कितना क्षेत्रफल है, ये सभी हम किसमें दिखाते हैं? दंडारेख में दिखाते हैं। आगे बढ़िए। नेक्स्ट है यहाँ पर निम्नलिखित में किस स्थिति में सुदूर संवेदक सेंसर रिमोट एक वर्णक्रम स्पेक्ट्रम पर छोटी वस्तुओं का भी पता लगाने में सक्षम है? जब विकिरण मिति विभेदन रेडियोमेट्रिक रिजोल्यूशन अधिक होता है, या फिर जब विकिरण विभेदन एक निर्दिष्ट तरंग दैर्ध्य में लेखांकित होता है, या फिर जब सभी वस्तुओं के लिए पार्थिव विभेदन टेम्पोरल रिजोल्यूशन समान होता है, या फिर जब स्थानिक विभेदन स्पेटियल यानी कि स्पाशियल रिजोल्यूशन अधिक होता है। तो यहाँ पर क्या होगा?
देखिए, जब बात कर रहा था क्वेश्चन ऊपर रह गया। निम्नलिखित में से किस स्थिति में सुदूर संवेदक यानी कि जो सेंसर रिमोट है, एक वर्णक्रम स्पेक्ट्रम पर छोटी वस्तुओं का भी पता लगाने में सक्षम है। छोटी से छोटी वस्तुओं का अगर वो पता लगाएगा तो वो किसकी बात कर रहा है ये? जब स्थानिक विभेदन कैसा होना चाहिए, स्पाशियल रिजोल्यूशन अधिक होना चाहिए। ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। व्याख्या देख लीजिए। स्थानिक विभेदन का अर्थ धरातल पर पास पास स्थित किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य की वह न्यूनतम दूरी जिसे उन्हें किसी प्रतिबिंब में स्पष्ट एवं एक दूसरे से पृथक देखा जा सके। जब वस्तुएं पास पास स्थित नजर आती हैं तो प्रतिबिंब में पास पास की वस्तुएं एक ही नजर आती हैं। स्थानिक विभेदन के लिए संवेदक प्रणाली प्रणाली पर क्रम वीक्षण यंत्र लगा होना चाहिए, यानी कि उसमें क्रम संख्या दिखानी चाहिए कि एक है, दो है, नंबर्स दिखना, डिजिट दिखने चाहिए। यह धरातल का संसूचक होता है। किसी संसूचक का स्थानिक विभेदन एवं उस संसूचक के भौतिक बना, बनावट पर निर्भर करता है। चलिए आगे बढ़िए। कैडस्ट्रल मानचित्र को निरूपित करने वाले मानचित्र हैं पृथ्वी की सतह के सांस्कृतिक परिदृश्य, भूमि संपत्ति या फिर भूमि के खंड या फिर भूखंड, पृथ्वी की सतह के अभिरक्षण, विश्व के अत्यधिक सामान्यीकृत मानचित्र। कौन से हो जाएंगे यहाँ पे अगर आप लोगों को पता है कैडस्ट्रल मानचित्र को निरूपित करने वाले मानचित्र, तो वो आपका भूमि संपत्ति या फिर भूमि के खंड या भूखंड को निरूपित करने वाले मानचित्र जो होते हैं उन्हीं को कैडस्ट्रल मैप कहा जाता है। ठीक है, चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए। क्या क्या है कैडस्ट्रल में। कैडस्ट्रियल या फिर भूसंपत्ति मानचित्र शब्द की उत्पत्ति जो हुई है फ्रेंच भाषा के कैडस्ट्रे से हुई है, जिसका अर्थ होता है क्षेत्रीय संपत्ति की पंजिका। इन मानचित्रों को कृषित भूमि की सीमाओं का निर्धारण कर उन नगरों में व्यक्तिगत निजी मकानों के प्लान को दर्शाकर उनके स्वामित्व को दर्शाने के लिए बनाया जाता है। ये मानचित्र सरकार द्वारा विशेष रूप से भूमि कर, लगान, लगान की वसूली, स्वामित्व के रिकॉर्ड रखने के लिए बनाए जाते हैं। मानचित्र जो होते हैं बृहद मापनी पर बनाए जाते हैं। गांवों की भूसंपत्ति मानचित्र एक अनुपात चार हजार से लेकर के एक अनुपात उनतालीस सौ साठ, ये, ये है जो मेन पूछा जाता है एग्जाम में, ये वाला पैमाना पूछा जाता है इसकी मापनी पर। और जो नगरों के मानचित्र होते हैं ये आपका एक अनुपात दो हजार या फिर एक अनुपात उन्नीस सौ अस्सी और इससे अधिक मापनी पर बनाए जाते हैं। ठीक है, इन दोनों मापनियों को याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे बढ़िए।
नेक्स्ट है यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा शंक्वाकार मानचित्र प्रक्षेपण के गुणों का एक नहीं है? कौन नहीं है गुणों में से एक, बताइए। शंक्वाकार की बात कर रहा है। ऑप्शन दिए गए हैं, यह यथाकृतिक ऑर्थोमॉर्फिक प्रक्षेपण नहीं है, सभी समांतरक संकेंद्रित वृत्तों के चाप होते हैं, ध्रुवों के एक चाप या फिर एक बिंदु को दर्शाया जाता है, मानव समांतरक को इस या फिर के साथ स्केल नहीं सही होता है। तो देखिए शंक्वाकार मानचित्र की बात कर रहा है, इनमें से कौन सा गुण नहीं है पूछ रहा है, ठीक है। ये यथाकृत या फिर जो ऑर्थोमॉर्फिक प्रक्षेपण नहीं है की बात कर रहा है ना, तो नहीं गलत हो जाएगा, ये होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए ही करेक्ट हो जाएगा, बाकी के सभी समांतरक संकेंद्रित वृत्तों के चाप होते हैं, ये सही है। ध्रुवों को एक चाप या फिर एक बिंदु के रूप में दर्शाया जाता है, ये भी सही है। मानव समांतरक को या फिर इसके साथ स्केल सही होता है, ये भी सही हो जाएगा। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, वो ए हो जाएगा, ठीक। तो ये क्वेश्चन है, अगर समष्टि समरूपता नहीं रखता हो तो किस प्रतिचयन विधि का उपयोग किया जाता है? यादृच्छिक विधि का, संप्रयोजन का, स्तरबद्ध का या फिर निर्णय का। अगर आप लोग को आंसर आ रहा है इसका तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए जो आ, समष्टि समरूपता नहीं रख रहा है तो जो प्रतिचयन विधि का उपयोग किया जाएगा वो आप लोगों की स्तरबद्ध होगी, ठीक है। समरूपता नहीं होगी, वो क्रमबद्ध में होगी। स्तरबद्ध यहाँ पे विधि का प्रयोग किया जाएगा। सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। व्याख्या इसमें दी गई है, ये आप लोग पढ़िए। देखिए यहाँ पे व्याख्या दी गई है कि अगर समष्टि समरूपता नहीं रखता हो तो स्तरबद्ध प्रतिचयन विधि का उपयोग किया जाता है। स्तरबद्ध प्रतिचयन विधि ये क्या होता है? भिन्न भिन्न गुणों या फिर लक्षणों वाली इकाइयों के समग्र से प्रतिदर्श छांटने में विशेष उपयोगी होती है, क्योंकि इसके द्वारा समग्र की भिन्न भिन्न विशेषता वाली इकाइयों के समूह से प्रतिदर्श चुने जाते हैं। जो अलग अलग इकाइयाँ होती हैं वहाँ से क्या होते हैं, सैंपल लिए जाते हैं। यह क्या होती है, ये प्रतिदर्श समग्र का अधिक यथार्थ प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट है यहाँ पे निम्न में से कौन सी बहुचर विश्लेषण विधि है? प्रिंसिपल कंपोनेंट विधि, प्रमाप विधि, साधारण सहसंबंध विधि या फिर समांतर माध्य। कौन सी हो जाएगी जो यहाँ पे बहुचर विश्लेषण विधि की बात कर रहा है? तो जो बहुचर विश्लेषण विधि है वो आप लोगों की प्रिंसिपल कंपोनेंट विधि हो जाएगी, जो कि कैसी होती है, बहुचर विश्लेषण विधि होती है। व्याख्या इसकी देख लीजिए।
प्रिंसिपल कंपोनेंट विधि जो है एक बहुचर विश्लेषण विधि है, जबकि शेष तीनों क्या हैं, प्रमाप विचलन, साधारण सहसंबंध एवं समांतर माध्य, ये बहुचर विश्लेषण विधि नहीं है। प्रिंसिपल कंपोनेंट में एक सांख्यिकी प्रक्रिया होती है जो सहसंबंध विशेषताओं के अवलोकन को ऑर्थोगोनल परिवर्तन की सहायता से रैखिक रूप से असंबद्ध विशेषताओं के एक सेट में परिवर्तित करती हैं और ये नई रूपांतरित विशेषताओं को प्रधान घटक प्रिंसिपल कंपोनेंट कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़िए। नेक्स्ट है यहाँ पे, निम्न में से कौन सा परिक्षेपण का सापेक्षिक माप है? मानक विचलन, विचरण गुणांक, परास या फिर चतुर्थक विचलन। कौन सा होगा जो कि परिक्षेपण सापेक्षिक माप की बात कर रहा है? तो आपका विचरण गुणांक जो होता है वो परिक्षेपण का सापेक्षिक माप होता है। व्याख्या इसकी देख लीजिए। मानक विचलन गुणांक तथा विचलन गुणांक वस्तुतः अपकिरण की एक ही माप के दो अलग अलग रूप हैं। क्या है? एक ही माप है लेकिन उसके रूप अलग अलग हैं। मानक विचलन की सापेक्ष माप को मानक विचलन गुणांक कहते हैं तथा इस सापेक्ष माप को प्रतिशत में व्यक्त रूप से विचरण गुणांक कहा जाता है। जब उसकी सापेक्ष माप की जाती है तो उसको मानक विचलन गुणांक कहा जाता है और इसका जब परसेंटेज निकाला जाता है, परसेंटेज में व्यक्त किया जाता है तो उसको विचरण गुणांक कहते हैं। विचरण गुणांक के आधार पर दो या दो से अधिक समंक श्रेणियों में विचरण का तुलनात्मक अध्ययन किया जा सकता है। जिस समंक श्रेणी में विचरण गुणांक का मान जितना कम होगा उतनी ही वह श्रेणी क्या होगी, अधिक स्थिर होगी। जितना मान कम होगा श्रेणी उतनी स्थिर हो जाएगी, जितना मान अधिक होगा उतनी श्रेणी क्या होगी, अस्थिर होगी। एक रूप व सजातीय मानी जाती है। कार्ल पियर्सन नामक प्रसिद्ध वैज्ञानिक ने सबसे पहले इस सापेक्ष माप का प्रयोग किया था, अतः विचरण गुणांक को कार्ल पियर्सन का विचरण गुणांक भी कहा जाता है। तो एक ही बात है, कार्ल पियर्सन विधि बोल लीजिए आप लोग, चाहे आप विचरण गुणांक बोल लीजिए, दोनों का मीन एक ही हो जाएगा। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्न में से कौन सा एक केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है? समांतर माध्य, माध्य विचलन, माध्यिका या फिर बहुलक। तो कौन सा यहाँ पे नहीं होगा केंद्रीय प्रवृत्ति का माप? वो आप लोगों का माध्य विचलन है जो कि केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं होता है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, व्याख्या देख लीजिए इसकी। समांतर माध्य, माध्यिका, बहुलक, ये सभी क्या है, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप हैं, जबकि जो माध्य विचलन दिया गया है वो केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है। केंद्रीय प्रवृत्ति की माप से हमारा तात्पर्य समंक श्रेणियों के सांख्यिकी माध्यमों से होता है।
सांख्यिकी माध्य वह मूल्य है जो एक ओर किसी श्रेणी का प्रतिनिधित्व करता है तो दूसरी ओर उस श्रेणी की केंद्रीय प्रवृत्ति के सारांश को बतलाता है। सांख्यिकी माध्य को समंक श्रेणी का प्रतिरूप, प्रतिरूपी मूल्य, सारांश अंक एवं अवस्थिति माप भी कहा जाता है। जो सांख्यिकी माध्य है उसको क्या बोला जाता है, जो समंक श्रेणी होती है उसका मूल्य भी, सारांश भी एवं उसकी अवस्थिति जो माप होती है इसको कहा जाता है। आगे बढ़िए। किसी समंक श्रेणी के समानांतर माध्य अथवा बहुलक या फिर माध्यिका से श्रेणी के विभिन्न पद मूल्यों के विचलन के समांतर को माध्य विचलन कहते हैं। क्या बोला जाता है? जो विचलन है इसके समांतर को माध्य विचलन कहते हैं। इस प्रकार माध्य विचलन ज्ञात करने के लिए सर्वप्रथम समंक श्रेणी के किसी सांख्यिकी समांतर माध्य बहुलक या फिर माध्यिका से उसके विभिन्न पद मूल्यों के विचलन को निकालते हैं तथा उसके पश्चात इन विचलनों के योग में पद मूल्यों की संख्या से भाग देकर के विचलनों का समांतर माध्य अर्थात माध्य विचलन निकालते हैं। देखिए इसमें कि जब आप माध्य, माध्यिका और बहुलक, इसमें अगर आप इनकी थ्योरी पढ़ोगे तो आप क्या हो जाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे। लेकिन जब आप इनको सॉल्व करोगे ना तो सॉल्व करने में बहुत ईजी होते हैं। अभी देखिए आगे शायद आप लोगों के सॉल्व क्वेश्चन हों इसमें, अगर होते हैं तो आप लोग समझ जाओगे, नहीं तो आप लोग खुद सॉल्व करके देखना। अगर सॉल्व कराना हो तो आप लोग अलग से हमें कमेंट कर देना, तो एक सेशन जो होगा जिसमें माध्य, माध्यिका और बहुलक वाला भी करा देंगे, जिसमें सॉल्व वाले होंगे क्वेश्चन। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। संचयी आवृत्ति वितरण का आलेख कहलाता है ओजाइव वक्र, बारंबारता बहुभुज, पाई चार्ट या फिर बार या दंड चार्ट। क्या होगा इसका? संचयी आवृत्ति की बात कर रहा है तो यहाँ पे ओजाइव वक्र होता है जो कि आलेख कहलाता है। ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे व्याख्या दी गई है, यदि ऊर्ध्वाधर अक्ष पर बारंबारता के स्थान पर संचयी बारंबारता के मूल्य लिखकर कोई आलेख खींचा जाए तो यह जो आलेख होता है वो ओजाइव वक्र या फिर संचयी आवृत्ति वक्र कहलाता है। जब किसी वर्गांतर की आवृत्ति में उससे पूर्व के समस्त वर्गांतरों की आवृत्तियां जोड़ दी जाती हैं, यानी कोई आवृत्ति है और उसको जब वर्ग निकाल रहे हैं अपन लोग, अंतर जो निकाल रहे हैं उससे जो पहले का अंतर है उसको भी उसमें जोड़ दिया जाता है, तो क्या बोला जाता है इसको संचयी आवृत्ति वितरण कहा जाता है। आरेख के दंडों की ऊपरी भुजा के मध्य बिंदुओं को सीधी रेखाओं के द्वारा मिला देने से प्राप्त आलेख को बारंबारता बहुभुज की संज्ञा दी जाती है। ठीक है, ये सभी क्या होते हैं, आप लोग जब इनको क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तब आपको ये आंसर मिलेंगे, नहीं तो आप इनकी जो थ्योरी वाले क्वेश्चन जो व्याख्या देखोगे तो व्याख्या में थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाता है। आगे बढ़िए।
निम्न में से किस ग्राफ में समान वितरण रेखा दिखाया जाता है? बहुरैखिक आरेख में, हिस्टोग्राम में, पैरामेट्रिक वक्र में या फिर लोरेंज वक्र में। तो ये जो समान वितरण रेखा की बात कर रहा है तो ये किसमें दिखाया जाता है? ये आपके लोरेंज कर्व में या फिर लोरेंज वक्र में दिखाया जाता है। लाइन ऑफ इक्वलिटी और लाइन और जो आपकी लोरेंज कर्व होता है, ठीक है। डी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए लोरेंज वक्र है, यहाँ पे ये लाइन ऑफ इक्वलिटी हो जाएगी। लोरेंज वक्र ग्राफ में समान वितरण रेखा को दिखाया जाता है। मैक्स लोरेंज जो कि एक प्रसिद्ध विद्वान थे, किसी समंक श्रेणी के अपकिरण डिस्पर्सन को आलेखी विधि के द्वारा प्रदर्शित करने के लिए सबसे पहले एक विशेष प्रकार का संचयी परसेंटेज वक्र बनाया, जिसका नाम उन्होंने लोरेंज वक्र दिया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे सहसंबंध गुणांक दिए गए हैं, इनमें से आर का मान संबंध श्रेणी से सुमेलित नहीं है। प्लस जीरो पॉइंट नाइन नाइन में उच्च बता रहा है, प्लस जीरो पॉइंट पाँच जीरो में सामान्य बता रहा है, माइनस पॉइंट जीरो वन में निम्न बता रहा है, एक से ऊपर शून्य बता रहा है। बताइए एक से ऊपर शून्य होता है क्या? एक से ऊपर मान शून्य नहीं होता है, ठीक है। तो ये आप लोगों का डी ऑप्शन गलत है, तो यही सही हो जाएगा, बाकी के तीनों ये सही दिए गए हैं। देखिए यहाँ पे नीचे इसकी व्याख्या, दो चर के परस्पर सहसंबंध को सहसंबंध गुणांक कहा जाता है। सहसंबंध गुणांक का जो मान होता है माइनस वन से लेकर के प्लस वन के बीच में होता है। इस परास को कम या फिर अधिक मापन में त्रुटि उत्पन्न होती है। सहसंबंध के परिणाम को सहसंबंध गुणांक के द्वारा व्यक्त करते हैं। कभी-कभी सहसंबंध गुणांक के शाब्दिक विवेचन में उच्च, मध्यम एवं निम्न शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि इसमें किया गया है। उच्च स्तरीय धनात्मक सहसंबंध, मध्यम स्तरीय धनात्मक सहसंबंध, निम्न स्तरीय धनात्मक सहसंबंध। उस दशा में क्या होता है, देखिए, जब सहसंबंध गुणांक का मान माइन प्लस पॉइंट सेवन फाइव से one plus point two five से पॉइंट सेवन फाइव या फिर जीरो से अधिक हो व जीरो पॉइंट दो पाँच से कम होता है, तो इस प्रकार के जो सहसंबंध होते हैं इनका मान minus point seven five minus one minus point zero two five minus यहाँ पे प्लस के point seven five zero minus two point के मध्य होने की दिशा में क्रमशः क्या होता है, उच्च स्तरीय ऋणात्मक सहसंबंध, मध्यम स्तरीय ऋणात्मक सहसंबंध और सहसंबंध निम्न स्तरीय ऋणात्मक होता है। ये आप लोगों के ऋणात्मक हैं यहाँ से यहाँ तक, और ये आप लोगों के क्या हो जाएंगे, धनात्मक हो जाएंगे, जिसमें कि उच्च स्तरीय ये हो जाएगा पॉइंट यहाँ से लेकर के यहाँ तक, और प्लस जीरो पॉइंट दो पाँच से लेकर के जीरो पॉइंट सात पाँच तक निम्न स्तरीय हो जाएगा, और जीरो से अधिक या उसका क्या हो जाएगा यहाँ पर निम्न स्तरीय हो जाएगा, ठीक है।
इसी तरीके से आप लोगों के ऋणात्मक में हो जाएंगे। आगे बढ़िए, भारत का धरातल पत्रक कौन तैयार करता है? Geological survey of India, survey of India या फिर आपका रक्षा मंत्रालय या फिर ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया। तो जो भारत का धरातल पत्रक है वो तैयार किया जाता है सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसकी व्याख्या देख लीजिए। पूरे देश के तत्कालीन मानचित्रों को बनाने के लिए गहन स्थानाकृत सर्वेक्षण सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी, जिसके चरम बिंदु के रूप में सत्रह सौ पचासी ईस्वी में भारत का मानचित्र बन करके तैयार हुआ था। ये डेट याद रखिएगा। आगे बढ़िए, निम्न में से कौन सा मा सॉरी हम्म, कौन सी विचलन माध्य रीति नहीं है? माध्य विचलन, मानक विचलन, चतुर्थक विचलन या फिर परास। तो कौन सी माध्य रीति नहीं होगी? यहाँ पे जो परास है वो क्या होती है? माध्य रीति नहीं होती है। बाकी का आप लोगों का जो माध्य विचलन है, चतुर्थक विचलन है, मानक विचलन है, सभी क्या हो जाएंगे? विचलन माध्य रीति होती है। चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए। परास क्या होती है, रेंज क्या होती है? कोई समंक श्रेणी है, इसमें सबसे बड़ा मूल्य लार्जेस्ट वैल्यू एवं सबसे छोटा मूल्य जो स्मॉलर वैल्यू होती है उसके अंतर को, विस्तार को क्या बोला जाता है? परिसर या फिर परास बोला जाता है। ठीक है, आगे बढ़िए। बाकी की आप लोगों की ये व्याख्या दी गई है, इसको देख लीजिए। इस सूत्र में जो आर है, आर का अर्थ एल हो, रेंज होता है, एल क्या होती है, लॉ जो आपकी लार्जर वैल्यू है, एस स्मॉलर वैल्यू है, ये यही दिया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे अपवर्जी वर्गांतर के उदाहरण हैं। कौन से हो जाएंगे अपवर्जी वर्गांतर के? जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, ग्यारह से बीस, बीस, इक्कीस से तीस, इकतीस से चालीस, दस पॉइंट पाँच, बीस पॉइंट पाँच, बीस पॉइंट पाँच से लेकर के तीस पॉइंट पाँच, तीस पॉइंट पाँच से लेकर के चालीस पॉइंट पाँच। डी में दिया गया है ग्यारह पॉइंट पाँच से बीस पॉइंट पाँच, इक्कीस पॉइंट पाँच से तीस पॉइंट पाँच, इकतीस पॉइंट पाँच से चालीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। तो देखिए जो अपवर्जी वर्गांतर है इसके जो उदाहरण हो जाएंगे वो आपका जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस और साथ में आप लोगों का जो होगा दस पॉइंट पाँच, बीस पॉइंट पाँच, ये आपके क्या हो जाएंगे यहाँ पे ए और सी सही हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, ये देखिए अपवर्जी वर्गांतर या फिर श्रेणी एक्सक्लूसिव क्लास इंटरवल पद्धति का उपयोग उन श्रृंखलाओं के लिए किया जाता है जिनमें एक वर्ग की ऊपरी सीमा अगले वर्ग की निचली सीमा बन जाती है। जैसे कि आप लोगों के जीरो से दस, दस से बीस बनी है, इसमें चेंज हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे दी गई होगी, देखिए जीरो से दस, दस फिर से आया यहाँ पे, फिर यहाँ पे बीस आया, ग्यारह से बीस, बीस के बाद में यहाँ पे इक्कीस लिया गया तो ये नहीं होगा। दस पॉइंट पाँच पाँच लिया गया तो यहाँ पे बीस पॉइंट पाँच, फिर से यहाँ पे बीस पॉइंट पाँच लिया गया, यहाँ पे तीस पॉइंट पाँच, तो ये हो जाएगा। यहाँ पे फिर से संख्या चेंज है तो ये नहीं होगा, ठीक है। आगे बढ़िए, ये देखिए यहाँ पे दी गई हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निकटतम पड़ोसी सूचकांक के संदर्भ में कौन सा मूल्य सही नहीं है? जीरो, एक, माइनस दो, दो पॉइंट एक पाँच। तो कौन सा यहाँ पे निकटतम पड़ोसी सूचकांक में सही नहीं है? तो देखिए माइनस तो नहीं होता है यहाँ पे, इसको आप लोग गलत कर देंगे, जो गलत है वही सही है, तो सी ऑप्शन गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए। इसका जो सबसे पहले प्रयोग किया गया था क्लार्क एवं इवांस के द्वारा किया गया था, ये क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोगों से। उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में से प्रयोग किया था। इस सूचकांक की सहायता से बस्तियों के अंतराल को प्रदर्शित किया जाता है। यह विधि अवलोकित व अपेक्षित अंतराल के बीच संबंध को निरूपित करती है। अपेक्षित अंतराल एक अनियमित प्रतिदर्श की गहनता की जानकारी देता है, जबकि जो अवलोकित अंतराल है सभी बिंदुओं व स्थानों के बीच की औसत दूरी को बताता है, ठीक है। आर एन जी आपका फॉर्मूला है, इसको देख लीजिएगा, लेकिन यहाँ से सिर्फ वैल्यू पूछी जाती है, वैल्यू से क्वेश्चन आते हैं। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी तुलनात्मक स्केलिंग तकनीक नहीं है? रैंक ऑर्डर है, कांस्टेंट सम है, वर्बल फ्रीक्वेंसी स्केल है, पेयर्ड कंपैरिजन है। तो कौन सा यहाँ पे आप लोगों की तुलनात्मक स्केलिंग विधि नहीं होगी, तकनीक नहीं होगी, वो आपकी वर्बल फ्रीक्वेंसी स्केल जो तकनीक है ये तुलनात्मक स्केलिंग तकनीक नहीं है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए व्याख्या देख लीजिए इसकी। तुलनात्मक मापनी वह आलेखी मापनी है जिसमें एक से अधिक माप प्रणालियों में दूरियां प्रदर्शित की जाती हैं। क्या होती हैं? दूरियां जो हैं वो प्रदर्शित की जाती हैं। इन मापनियों को बनाने का उद्देश्य मानचित्र में भिन्न भिन्न मापों के मात्रक यूनिट ऑफ मेजरमेंट्स जैसे कि मील, किलोमीटर, मीटर, गज, कदम, फीट, इन सभी दूरियों को ज्ञात किया जाता है। कभी-कभी इन मापनियों के द्वारा समय एवं दूरी का तुलनात्मक प्रदर्शन भी किया जाता है। तुलनात्मक स्केलिंग तकनीक में रैंक ऑर्डर, कांस्टेंट सम तथा पेयर्ड कंपैरिजन आदि को सम्मिलित भी किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए।
निम्नलिखित में से कौन सी प्रतिदर्श प्रणाली संभाव्यता पर आधारित है? संभाव्यता पर सुविधा अनुसार प्रतिदर्श है, क्योटा पर प्रतिदर्श है, निर्णय प्रतिदर्श या फिर स्तरबद्ध। तो देखिए जो संभाव्यता पर आधारित प्रणाली है वो आप लोगों की स्तरबद्ध प्रणाली हो जाएगी या फिर स्तरबद्ध प्रतिदर्श हो जाएगा। डी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए। स्तरबद्ध प्रतिदर्श प्रणाली संभाव्यता पर आधारित होती है। प्रतिदर्श अध्ययन में सामग्री समस्त इकाइयों का अलग अलग अध्ययन नहीं किया जाता, अपितु उसमें केवल कुछ छांटी गई प्रतिनिधि इकाइयों का गहन अध्ययन द्वारा समस्त समग्र के लिए निष्कर्ष प्राप्त किए जाते हैं। यानी कि उसमें क्या होता है, ग्रुप होता है, ग्रुप में से कुछ लोग छांटे और उनकी इकाइयों का अध्ययन किया, बाकी का अनुमान लगा लिया कि हाँ ये भी ऐसे ही होंगे और निष्कर्ष निकाल दिया जाता है। वास्तविक अध्ययन हेतु चुनी गई इकाइयाँ प्रतिनिधित्व इकाई अथवा प्रतिदर्श इकाइयाँ कहलाती हैं। जिस प्रकार दैनिक जीवन में किसी वस्तु के नमूने का परीक्षण करके उस वस्तु की समस्त मात्रा के लक्षणों का सही सही जानकारी प्राप्त हो जाती है, तो उसी प्रकार अनुसंधान कार्यों में भी प्रतिदर्श इकाइयों के अध्ययन के द्वारा समग्र की विशेषताओं को समझा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। अब आप लोग एक बात और बताइए हमें कि मैं सोच रही थी कि यहाँ पे पेपर फर्स्ट जो आप लोगों का यूजीसी नेट का होता है उसके पी वाई क्यूज़ भी लेकर के आऊँ, और टोटल जो पी वाई क्यूज़ या तो पाँच साल के या दस साल के पी वाई क्यूज़, जिसमें मैं मैथ सॉल्व नहीं कराऊंगी, जो आपका डी आई होता है वो वाला पोर्शन सॉल्व नहीं होगा, बाकी के और सभी पोर्शन को इसी तरीके से कवर कराने की सोच रही थी कि व्याख्या भी आप लोगों को मिल जाए और क्वेश्चन भी मिल जाए। तो अगर आप लोग सहमत हों तो कमेंट करके बताइएगा कि हाँ हम लोग सहमत हैं, तो मैं ये वाला सेशन भी शुरू कर दूंगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्नांकित में से वह कथन जो सही नहीं है उसको छांटना है। समांतर माध्य से मदों के विचलन का योग सदा शून्य के बराबर होता है। समांतर माध्य चरम मूल्यों द्वारा प्रभावित होता है। अपवर्जी, समावेशी एवं असमान वर्ग अंतराल की स्थितियों में समांतर माध्य का परिकलन भिन्न भिन्न तरीकों से होता है, या फिर समांतर माध्य का परिकलन सभी परीक्षणों पर आधारित होता है। तो यहाँ पर क्या सही नहीं है पूछा गया है, तो यहाँ पर दिया गया है कि अपवर्जी, समावेशी एवं असमान वर्ग अंतराल की स्थितियों में समांतर माध्य का परिकलन जो होता है भिन्न भिन्न तरीकों से होता है। तो ये वाला ऑप्शन आप लोगों का गलत है, तो यही सही हो जाएगा। सी ऑप्शन आप लोग करेक्ट कर लेंगे। व्याख्या यहाँ पे देखेंगे। ठीक है, समांतर माध्य से मदों के विचलन का योग सदा शून्य होता है या शून्य के बराबर होता है। समांतर माध्य चरम मूल्यों द्वारा प्रभावित होता है। समांतर माध्य का परिकलन सभी परीक्षणों पर आधारित होता है। गणितीय माध्यमों में समांतर माध्य सबसे अधिक महत्वपूर्ण, उपयोगी और लोकप्रिय होता है। साधारण बोलचाल की भाषा में समांतर माध्य का अर्थ होता है औसत। ठीक है, यदि किसी समंक श्रेणी के समस्त मूल्यों के योग में उनकी संख्या पदों की संख्या से भाग दे दिया जाए तो इस प्रकार जो प्राप्त भागफल होता है उस समंक श्रेणी के समांतर माध्य को प्रकट करता है या फिर उस समंक श्रेणी का ये समांतर माध्य होता है। अब यहाँ पे दिया गया है कि जो अपवर्जी समावेशी असमान वर्ग अंतराल की स्थितियों में समांतर माध्य का परिकलन भिन्न भिन्न तरीके से नहीं होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट है यहाँ पे निम्नलिखित में से वह कथन जो सही नहीं है उसको छांटना है। किसी वितरण प्रारूप की माध्यिका उसके अधिकतम मूल्य वाले मान में परिवर्तन से अप्रभावित रहती है। किसी वितरण प्रारूप की माध्यिका उसे दो समान भागों में बांट देती हैं। किसी वितरण प्रारूप की माध्यिका उसका प्रथम चतुर्थक होता है या फिर पूर्ण समरूप वितरण का माध्य व माध्यिका समान होता है। तो यहाँ पे क्या सही नहीं है, अगर आप लोग को आंसर आ रहा है तो कमेंट कीजिए। यहाँ पे देखिए दिया गया है कि कोई जो वितरण प्रारूप है उसकी माध्यिका उसका प्रथम चतुर्थक होता है, तो ये आप लोगों का गलत है। ठीक है, यही सही हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देख लीजिए व्याख्या इसकी। किसी वितरण प्रारूप की माध्यिका उसके अधिकतम मूल्य वाले मान में परिवर्तन से अप्रभावित रहती है। किसी वितरण प्रारूप की माध्यिका उसे दो समान भागों में बांट देती है। पूर्ण समरूप वितरण का माध्य व माध्यिका समान होता है। किसी समंक श्रेणी के मूल्यों को आरोही एवं अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने के पश्चात जो मूल्य श्रेणी के मध्य में स्थित होता है, जो श्रेणी के क्या कहाँ पे होता है, चतुर्थ में नहीं मध्य में होता है, उसे क्या बोला जाता है, माध्यिका बोला जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे सांख्यिकी में परिक्षेपण दर्शाता है क्या, वितरण मूल्यों का मान वितरण और औसत मान से कितना भिन्न है, वितरण मूल्यों का मान वितरण के औसत मान पर कितना आश्रित है, व्याख्या करता है कि वितरण मूल्यों का मान वितरण के औसत मान्यों से क्यों भिन्न है, या फिर वितरण मूल्यों के मान और उसके औसत मान के बीच अंतर का परीक्षण करता है। तो क्या करता है जो सांख्यिकी परिक्षेपण होता है वो क्या यहाँ पे दर्शाता है, जो सांख्यिकी परिक्षेपण होता है वो दर्शाता है वितरण मूल्यों का मान वितरण और औसत मान से कितना भिन्न है। ठीक है, ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। चलिए व्याख्या की तरफ बढ़ते हैं। सांख्यिकी में परिक्षेपण यह दर्शाता है कि वितरण मूल्यों का मान वितरण के औसत मान से कितना भिन्न है। इसमें केंद्रीय प्रवृत्ति माप या फिर औसत प्रतिनिधित्व माप हो तो, किंतु यह मान आंकड़ों में विद्यमान परिवर्तनशीलता को नहीं दर्शाता है। दूसरे शब्दों में औसत वितरण के केवल एक पहलू के बारे में ही ये बताता है, अर्थात मूल्यों का एक प्रतिनिधित्व आकार होता है। इसे बेहतर ढंग से समझने के लिए मूल्यों अथवा मानों के प्रसरण को जानना अत्यंत आवश्यक होता है। इसके विपरीत परिक्षेपण के माप आंकड़ों में बिखराव या फिर फैलाव के बारे में बताते हैं, वितरण के मामले में बेहतर जानकारी प्रदान करते हैं। अतः जो परिक्षेपण की माप आंकड़ों के वितरण को समझाने में केंद्रीय प्रवृत्ति की माप एक अच्छा संपूरक माना जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। माध्य माध्य का बहुलक के मध्य संबंध है, क्या होता है? माध्य माइनस बहुलक बराबर तीन माध्य माइनस माध्यिका हो जाएगा। माध्य बराबर दो माध्यिका प्लस दो बहुलक हो जाएंगे। बहुलक बराबर माध्य प्लस तीन माध्यिका हो जाएगा। माध्यिका बराबर बहुलक माइनस माध्य हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे माध्य माध्यिका और बहुलक के बीच में संबंध की बात कर रहा है, तो माध्य माइनस बहुलक बराबर तीन माध्य माइनस माध्यिका होता है। ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये यहाँ पे दिया गया है फॉर्मूला पूरा कंप्लीट सॉल्व करके इसको देख लीजिएगा, इसमें बोलना क्या है। ठीक है, ये पूरा सॉल्व है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। सुदूर संवेदन तकनीक में प्रयुक्त वह उपकरण जो विद्युत चुंबकीय विकिरण ऊर्जा को एकत्रित कर उन्हें संकेतकों में बदलकर उपयुक्त आकारों में प्रस्तुत करते हैं तथा जिनसे के अन्वेषण लक्ष्यों के विषय में सूचना प्राप्त करते हैं, कहलाता है क्या? उपग्रह, परावर्तक, रडार या फिर संवेदक। तो यहाँ पे देखिए जो सुदूर संवेदन तकनीक में उपकरण की बात कर रहा है जो कि विद्युत चुंबकीय विकिरण ऊर्जा को इकट्ठा करता है और उन्हें संकेतकों में बदलकर आकार में प्रस्तुत करता है, तो ये बात कर रहा है संवेदक की। डी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए। संवेदक एक ऐसा यांत्रिक उपकरण है जो दूर स्थित लक्ष्यों, वस्तुओं, दृश्य क्षेत्रों के संबंध में सूचनाओं को प्राप्त करने के लिए विद्युत चुंबकीय या फिर अन्य ऊर्जा को एकत्रित करके संकेतों में परावर्तित कर उपयुक्त रूप में प्रस्तुत करता है, जिनसे अन्वेषण लक्ष्यों के विषय में सूचना प्राप्त हो सके। यद्यपि सभी संवेदक मूलतः धरातल के विभिन्न लक्षणों में परावर्तित या फिर उत्सर्जित विद्युत चुंबकीय ऊर्जा की विभिन्नताओं को स्पष्ट करते हैं, परंतु उन्हें स्पेक्ट्रमी प्रदेशों व बैंडों तथा सूचना प्राप्त करने के ढंग से भिन्न भिन्न वर्गों में रखा जा सकता है। कुछ संवेदक ऐसे होते हैं जिनका सर्वमान्य रूप से सभी वर्गों में उपयोग किया जाता है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे संकेताक्षर जीआईएस का किसके लिए प्रयुक्त होता है? Geographical imaging system, geographical international system, global information system या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो जीआईएस है इसका जो फुल फॉर्म होती है ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम होती है, जो कि यहाँ पे दी ही नहीं गई है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा क्योंकि इनमें से कोई नहीं होता है। ठीक है, व्याख्या देखिए इसकी, ये देखिए व्याख्या, भौगोलिक यानी कि ज्योग्राफिक होती है, इंफॉर्मेशन सिस्टम तीन शब्दों से मिलकर के बना होता है। आगे बढ़िए, जीआईएस का शाब्दिक अर्थ होता है एक ऐसे तंत्र से जो भौगोलिक संसार की सूचनाओं को दर्शाते हैं। इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि जीआईएस एक कंप्यूटर आधारित ऐसा यंत्र है जिसके अंतर्गत पूरा विश्व या फिर पृथ्वी के धरातल के आंकड़ों, सूचनाओं की प्राप्ति, संग्रह, प्रक्रियन, परिचालन, विश्लेषण, व्यवस्थीकरण, प्रदर्शन किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से जीआईएस के महत्वपूर्ण घटकों में सम्मिलित नहीं है प्रक्रिया, आंकड़े, जनसंख्या या फिर सॉफ्टवेयर। तो कौन यहाँ पे नहीं होगा जीआईएस के महत्वपूर्ण घटकों में? वो जनसंख्या है जो कि जीआईएस के घटकों में शामिल नहीं है। बाकी की प्रक्रिया आती है, आंकड़े आते हैं, सॉफ्टवेयर इसमें शामिल है। ठीक है, देखिए व्याख्या दी गई है इसकी। इसमें क्या क्या आता है? प्रकीर्णन हेतु हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, आंकड़े, विशेषज्ञ, संगठन, संस्थागत व्यवस्था के तंत्र को भौगोलिक सूचना तंत्र या फिर प्रणाली कहते हैं। जीआईएस के महत्वपूर्ण घटक हैं जो कि आंकड़े, संग्रहण, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, प्रक्रियन या फिर प्रक्रिया, प्रबंधन, प्रदर्शन, ये सभी क्या हो जाएंगे, इसके महत्वपूर्ण घटक हो जाएंगे। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि जो भौगोलिक सूचना प्रणाली है, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर तथा सभी प्रकार के भौगोलिक सूचनाओं को संग्रहण, प्रबंध, विश्लेषण, प्रदर्शन को एकीकृत करती है। ये काम किसका हो जाएगा? जीआईएस का होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट है यहाँ पे संक्षेप संक्षिप्ताक्षर के लिए दिए गए निम्नलिखित में से कौन सा कूट दृश्य भूमि प्रतिदर्श लैंडस्केप मॉडल को सही निरूपित करता है? D E M, D R G, D L G एवं डी टी एम। तो कौन सही से निरूपित करता है? एक तो आपका डी ई एम हो जाएगा, डी एम यानी कि डिजिटल एलिवेशन मॉडल, और दूसरा आप लोगों का डी टी एम हो जाएगा, ठीक है, डिजिटल टेरेन मॉडल। ठीक है, ये दोनों क्या होते हैं? लैंडस्केप को अच्छे से निरूपित करते हैं। तो ऑप्शन आप लोगों का सी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, इनके बारे में भी जान लीजिए क्या होता है ये डिजिटल एलिवेशन मॉडल। ये क्या होता है? यह मॉडल एक थ्री डी कंप्यूटर प्रक्रिया या फिर ग्राफिक्स है जो आमतौर पर किसी ग्रह जैसे कि चंद्रमा, क्षुद्र ग्रह के धरातल का प्रतिनिधित्व करने के लिए ऊंचाई डेटा का प्रतिनिधित्व करता है। इसका उपयोग अक्सर भौगोलिक सूचना तंत्र जीआईएस में किया जाता है। डिजिटल टेरेन मॉडल, इसको देख लीजिए, ये क्या है? ये भौगोलिक आकृतियों को उभारने के लिए एक मॉडल है। यह एक डीजीआईएम डाटा मॉडल है जिसके निर्माण के लिए आंकड़ों एवं सूचनाओं की आवश्यकता होती है। यह सूचनाएं धरातलीय एवं लाक्षणिक दोनों ही प्रकार की होती हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। निम्न में से जीआईएस की प्रक्रिया है इमेज प्रदर्शन, मैप ओवरलेइंग, विषमता स्ट्रेचिंग, मानचित्र रचना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगी जीआईएस की प्रक्रिया? तो वो हो जाएगी map overlaying, C option correct हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। ओवरलेइंग एनालिसिस ऑपरेंस जीआईएस की पहचान है। इसके द्वारा मानचित्र के कई परतों का विश्लेषण किया जाता है। जीआईएस एक ही क्षेत्र के मानचित्रों की दो या दो से अधिक विषयगत परतों को ओवरलेइंग करना संभव बनाता है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे। व्यापक रूप से प्रयुक्त सक्रिय रिमोट सेंसिंग तंत्र में शामिल है क्या है? रडार, लिडार एवं सोनार। तो क्या हो जाएगा? ए बी सी दोनों ही हो जाएंगे यहाँ पे तीनों। रडार भी होता है, लिडार भी होता है, सोनार भी होता है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए, इसको देख लीजिए। व्यापक रूप से सक्रिय रिमोट सेंसिंग तंत्र में रडार, लिडार, सोनार को शामिल किया जाता है। रडार यानी कि रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग एक सक्रिय संवेदन तंत्र है जो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के लघु तरंग भाग में काम करता है। रडार में तरंग एक एक मिलीमीटर से लेकर के दो मीटर तक की होती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। एक रिमोट सेंसिंग डिटेक्टर की संवेदनशीलता जो इसके सिग्नल सामर्थ्य को धरातल से परावर्तित या फिर उत्सर्जित प्रक्रिया विकिरण प्रवाह के अनुसार विभेदित करता है, परिभाषित किया जाता है। स्पेक्ट्री विभेदन के रूप में, रेडियोमेट्रिक विभेदन के रूप में, स्थानिक विभेदन के रूप में या फिर कालिक विभेदन के रूप में। क्या होगा इसका आंसर? तो इसका जो आंसर हो जाएगा रेडियोमेट्रिक विभेदन के रूप में इसको परिभाषित किया जाता है। बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए। रिमोट सेंसिंग डिटेक्टर की संवेदनशीलता इसके सिग्नल सामर्थ्य को धरातल से परिवर्तित या फिर उत्सर्जित विकिरण प्रवाह के अनुसार रेडियोमेट्रिक विभेदन के रूप में विभेदित करता है। रेडियोमेट्रिक विभेदन संवेदक द्वारा निर्गत संकेतक के कुल प्राप्त को कई भागों में विभाजित किया जाता है, जिसे ग्रे स्तर को अलग अलग रूप में दर्शाया जा सके। इस प्रकार धरातलीय लक्षणों के विकिरण चमक या फिर परावर्तक में अंतर होने से भेद स्थापित किया जाता है। यह ग्रे मानों के विकिरण स्तर को दर्शाता है जिसे कि संवेदक अंकित करता है। ठीक है, एर्गोग्राफ के प्रणेता थे A Geddes, A G Ogilvie, A K Lobeck या फिर ए ए रॉबिन्स। तो कौन थे जिन्होंने एर्गोग्राफ का आविष्कार किया था? तो इसका जो आंसर हो जाएगा आप लोगों का ए गेडीज हो जाएगा। ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए।
एफएओ विशेषज्ञों के आकलन के अनुसार विश्व में निर्वनीकरण की वार्षिक राशि क्या है? तीस से पचास लाख हेक्टेयर, सत्तर से सौ लाख हेक्टेयर, सौ से दो सौ लाख हेक्टेयर या फिर डेढ़ सौ से डेढ़ सौ लाख हेक्टेयर से अधिक। तो क्या है यहाँ पे निर्वनीकरण की? देखिए निर्वनीकरण में आप लोगों के सभी वन शामिल हो जाएंगे, जिसमें आप लोगों के जो पतझड़ वन होते हैं, सदाबहार वन होते हैं, शुष्क वन होते हैं, अति शुष्क वन, पर्वतीय वन, सभी इसमें शामिल होते हैं। तो इसके अनुसार जो निर्वनीकरण की वार्षिक राशि है वो कितनी है? वो आप लोगों की डेढ़ सौ लाख हेक्टेयर से अधिक हो जाएगी। डी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देख लीजिए यहाँ पे इसकी दी गई है कितना कितना है। सदाबहार वन कितने हैं? छियालीस लाख हेक्टेयर में है। पतझड़ वन जो कि साठ पॉइंट छः छः लाख हेक्टेयर में है। शुष्क पतझड़ वन अट्ठारह लाख हेक्टेयर जगह में है ये। अति शुष्क पतझड़ वन ये तेरह पॉइंट इकतालीस लाख हेक्टेयर और जो पर्वतीय वन है ये पच्चीस लाख हेक्टेयर में। टोटल जो है एक सौ तिरपन पॉइंट जीरो सात लाख हेक्टेयर है, जो कि एक सौ पचास लाख से अधिक है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। मानचित्र कला में धरातल के वास्तविक सर्वेक्षण से मानचित्रों के प्रक्रम की संपूर्ण श्रृंखला सम्मिलित है। यह परिभाषा दी गई थी किसके द्वारा? रॉबिन्स के द्वारा, रेल्स के द्वारा, मॉन्क हाउस के द्वारा या फिर किलाबे के द्वारा। किसके द्वारा ये वाली व्याख्या दी गई थी? आंसर कीजिए अगर आप लोगों को पता है। जितने भी आंसर आप लोग को अगर आ रहे हैं तो आप उनको कमेंट में करते जाइएगा, चाहे आपका सही हो या गलत हो, वो आपको आंसर पता ही लग जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, रॉबिन्स के द्वारा ये वाली परिभाषा दी गई थी, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़िए। ओपिसोमीटर का प्रयोग किया जाता है क्षेत्रफल मापन में, दिशा मापन में, दूरी मापन में या फिर प्रवणता मापन में। तो जो ओपिसोमीटर है इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है? इसका जो उपयोग है वो किया जाता है दूरी मापन में। दूरी में अपन लोग मापते हैं, जैसे कि आपकी सड़कें हो गई, रेल मार्ग हो गई, इन सभी की दूरी मापी जाती है। किसके सहारे? जो ओपिसोमीटर होता है इसके सहारे दूरी मापी जाती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सा बृहद मापक मानचित्र है? एटलस के नक्शे, भित्ति मानचित्र, स्थलाकृति मानचित्र या फिर खेतों का नक्शा। कौन सा मानचित्र हो जाएगा जो कि बृहद माना जाता है? अपन लोगों ने मानचित्र के कई सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं, तो अब आप लोगों को बृहद मानचित्र और जो लघु मापक मानचित्र है वो वो तो समझ में आ चुका होगा। तो आंसर कीजिए फटाफट से कौन सा इसमें आपका बृहद मापक मानचित्र हो जाएगा। देखिए बृहद मापक पूछ रहा है तो यहाँ पर सबसे छोटा कौन सा होगा? जो खेतों का नक्शा होगा। इसकी जो मापनी होगी वो बड़ी हो जाएगी। ठीक है, डी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए।
ये देखिए यहाँ पे व्याख्या दी गई है, जिसमें किसी ग्राम का मानचित्र, खेतों की सीमाएं, नक्शा मार्ग, जलाशय, कुएं, पूजा गृह, सार्वजनिक स्थल एवं व्यक्तिगत भूमि क्षेत्रों को प्रदर्शित किया जाता हो, वह क्या कहलाता है? भू संपत्ति मानचित्र कहलाता है। जबकि पर्याप्त मात्रा में बृहद मापनी पर बना कोई मानचित्र जिसमें प्रत्येक लक्षण को आकृति एवं स्थिति को देखकर उसे धरातल पर पहचाना जा सके, उसको बोला जाता है क्या? स्थलाकृति मानचित्र। यानी कि उस पर इसी टाइप का स्थल बना दिया जाता है। जैसे कि कहीं पे मंदिर है तो एक छोटा सा मंदिर बना दिया, कहीं पर नदियां हैं तो वो नदियों का जैसे ब्लू ब्लू बना दिया, और जो आपके पेड़ होते हैं वहाँ पर पेड़ बना दिया जाए तो वो क्या होता है? स्थलाकृति मानचित्र होता है। ये क्या होते हैं? बृहद मापनी के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, संक्षिप्तात्मक के लिए दिए गए निम्नलिखित में से कौन सा कूट दृश्य भूमि प्रतिदर्श लैंडस्केप मॉडल को सही सही निरूपित करता है? डीईएम है, डीआरजी है, डीएलजी या फिर डीटीएम है। ए और बी सही हो जाएगा, बी और सी सही है, ए और डी सही है या फिर सी और डी सही है। क्या ऑप्शन आप लोग करेक्ट करेंगे बताइए फटाफट से। तो देखिए जो आपका लैंडस्केप मॉडल को बात कर रहा है, दृश्य भूमि प्रतिदर्श को बात कर रहा है, ये तो आपका एक तो हो जाएगा डीईएम हो जाएगा और साथ में दूसरा आपका डीटीएम हो जाएगा। ठीक है, दोनों किसके लिए हो जाएंगे आपके? ये आपके दृश्य भूमि प्रतिदर्श के लिए माप निरूपित करते हैं। ए और डी आपका सी ऑप्शन में करेक्ट है, सी सही हो जाएगा। आगे बढ़िए, और आप लोगों के लिए एक सूचना ये है, नोटिफिकेशन आप लोगों ने पढ़ लिया हो अगर किसी ने एमपी में जो पीएचडी जीवाजी यूनिवर्सिटी में पीएचडी का फॉर्म फिल किया था और किसी ने अगर जो आपका एंट्रेंस एग्जाम हुआ था वो दिया था Geography का, तो Geography और पॉलिटिकल साइंस इन दो के एग्ज़ाम क्या है आपके फिर से होने हैं। टेक्निकल इशू था इसमें, तो वो एग्ज़ाम आपका अभी डेट नहीं आई है, तो अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिला है, अगर किसी ने दिया है तो आप लोग थोड़ा सा इस पर नज़र रखिएगा, आने वाला है डेट इसका भी। चलिए, नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी स्थित है नई दिल्ली में, बेंगलुरु में, हैदराबाद में, देहरादून में। कहाँ पे है ये आपकी नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी? तो ये आपकी स्थित है हैदराबाद में। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर आंसर आप लोगों को आ रहे हैं तो आप लोग आंसर कमेंट में लिखते जाइएगा, ठीक है, क्योंकि जून में आप लोगों के बहुत सारे, जून के बाद में जुलाई में एग्जाम आने वाले हैं जो कि टीचिंग से रिलेटेड रहेंगे, जिसमें टीजीटी, पीजीटी और आपका नेट तो होने ही वाला है, सेट भी कई सारे स्टेट के होने वाले हैं, तो अब थोड़ा सा सीरियस ले लीजिए।
चलिए यहाँ पे देखिए, जो net national remote sensing agency है ये हैदराबाद में है। Remote sensing institute of India ये देहरादून में है। इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में है और जो डीआरडीओ है इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। याद रखिएगा ये आपके एग्जाम ये वाले जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सेट एग्जाम हो जाएगा, टीजीटी वगैरह इसमें पूछा जा सकता है, और जो आपके पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उसमें इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, एक मिनट, हम्म भारतीय नेशनल एटलस एवं थीमेटिक मैपिंग संगठन का संस्थापक निर्देशक निम्नलिखित में से कौन था? George Kurian, P Dayal, S P Chatterjee या फिर एस एम अली। कौन थे बताइए, जो कि थीमेटिक मैपिंग संगठन के संस्थापक एवं निदेशक रहे थे। इसका जो आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? एस पी चटर्जी रहे थे। सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। और ये जो संस्थान है कहाँ पे अभी अपन लोगों ने देखा था, देहरादून में ये वाला संस्थान स्थित है, ठीक है। <clears throat> जो भारतीय नेशनल एटलस एवं थीमेटिक मैपिंग संगठन है इसका संस्थान कहाँ पे है? देहरादून में है। संस्थापक कौन रहे थे? एस पी चटर्जी रहे थे। आगे बढ़िए, चलिए सूची एक सूची दो के साथ में अपन लोगों को मिलाना है। यहाँ पर सैटेलाइट दी गई हैं, उनकी ऊंचाइयाँ दी गई हैं। तो चलिए इनकी ऊंचाइयों के अनुसार इनको लगा लेते हैं, कौन सी किसकी ऊंचाई कितनी है। यहाँ पे I R S first A दिया गया है, इसकी ऊंचाई पूछी गई है। स्पॉट थ्री, लैंडसेट एवं इनसेट सीरीज। तो देखिए जो I R S first A है या फिर वन ए है, इसकी जो ऊंचाई है वो कितनी हो जाएगी? 932 किलोमीटर है। स्पॉट थ्री की यहाँ पे जो हाइट हो जाएगी वो 832 है। लैंडसेट की हाइट 705 किलोमीटर है। इनसेट सीरीज की हाइट छत्तीस हजार किलोमीटर है, ठीक है। ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा वो ए हो रहा है करेक्ट, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे। चलिए, किस उपग्रही आंकड़ों से संबंधित चित्रों का उपयोग भूकर मानचित्र के विकल्प के रूप में किया जाता है? लैंडसेट टीएम के, स्पॉट एक्स एस के, इनसेट फर्स्ट बी के या फिर आइकोनोस के। तो किसका किया जाता है यहाँ पे? ऑप्शन जो आपका करेक्ट होना चाहिए वो कौन सा हो जाएगा? आइकोनोस हो जाएगा। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसके बारे में जान लीजिए, व्याख्या दी गई है यहाँ पे। आइकोनोस उपग्रह से आंकड़ों से संबंधित चित्रों का उपयोग भूकर मानचित्र के विकल्प के रूप में किया जाता है। अमेरिका द्वारा सन 1999 में प्रक्षेपित यह उच्च विभेदन वाला उपग्रह है। इसका प्रमुख उद्देश्य पृथ्वी को धरातल के उच्च विभेदन वाले आंकड़े प्राप्त कर उनको दूसरे देशों से विदेशों को बेचकर धन कमाना है। यह उच्च रेडियोमेट्रिक विभेदन वाला उपग्रह है जो कि आंकड़ों की शुद्धता का अनुमान, आंकड़ों को प्राप्त करने का समय, उपग्रह की कक्षीय विशेषता, विस्तार एवं क्षेत्र पर आधारित होती है। इसका विभेदन अभी तक सबसे अधिक कितना हुआ है? एक मीटर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन भूतुल्यकालिक उपग्रह है? लैंडसेट, मीटियोसेट, आईआरएस या फिर किटसेट। कौन सा है जो कि भूतुल्यकालिक है? तो यहाँ पे जो आपका मीटियोसेट दिया गया है वो कैसा हो जाएगा? भूतुल्यकालिक हो जाएगा, जो कि जानकारी किसकी देता है? मौसम संबंधी जानकारी ये देता है। बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए इसकी व्याख्या दी गई है। मीटियोसेट जो कि मौसम संबंधी जानकारी देने के लिए उपयोग किया जाने वाला एक भूतुल्यकालिक उपग्रह है। कैसा है ये? भूतुल्यकालिक है। लैंडसेट पृथ्वी संस्थान प्रौद्योगिकी सैटेलाइट है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका के नासा विभाग द्वारा छोड़ा गया है। यह सैटेलाइट संस्थान सॉरी संसाधन प्रबंधन हेतु बहुत उपयोगी आंकड़े भेज रहा है। यह सैटेलाइट इस प्रकार बनाए गए हैं कि पृथ्वी धरातल के तथ्यों का मानचित्रण एवं अनुश्रवण अंतरिक्ष से ही कर सके। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। एक डेढ़ महीने से क्या है कि तबीयत इतनी ख़राब थी, पता नहीं क्या हो गया था, ब्लड भी नहीं बढ़ रहा था। जब मैं रिपोर्ट करा रही थी तो उसमें भी सब नॉर्मल आ रहा था और अभी भी एकदम से ठीक नहीं है, गला ठीक नहीं हो पा रहा है, तो आप लोग थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्नांकित में से कौन जीआईएस का अवयव है? आंकड़ा निवेश प्रमाणन उप उपपद्धति या फिर आंकड़ा प्रतिवेदन उपपद्धति, आंकड़ा भंडारण एवं पुनः प्राप्ति उपपद्धति, आंकड़ा युक्तियुक्तता तथा समीक्षा उपपद्धति। तो कौन सा होगा जो कि जीआईएस का अवयव माना जाएगा? आंसर कीजिए फटाफट से अगर आप लोगों को आंसर आ रहा है तो। देखिए जो जीआईएस का अवयव होगा वो आपका आंकड़ा भंडारण एवं पुनः प्राप्ति उपपद्धति हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे व्याख्या दी गई है, इसकी व्याख्या देख लीजिए। जीआईएस भौगोलिक सूचना तंत्र इसको हिंदी में बोला जाता है। एक ऐसा तंत्र है जो कि संगणक पर आधारित है। संगणक क्या होता है? आपका कंप्यूटर होता है। इससे भूसंदर्भित बहुचर आंकड़ों का प्रसंस्करण तथा विश्लेषण किया जाता है। जीआईएस से वन क्षेत्रों, प्रमुख सड़कों तथा प्रशासनिक सीमाओं को दर्शाना आसान हो जाता है। भूमि सूचना प्रणाली, पर्यावरणीय सूचना प्रणाली भौगोलिक सूचना तंत्र के प्रमुख उदाहरण हैं। ठीक है, कौन कौन से हो जाएंगे जो आपकी भूमि सूचना प्रणाली है, पर्यावरणीय सूचना प्रणाली है, सब किसके हैं? भौगोलिक सूचना प्रणाली के उदाहरण हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़िए।
निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं जीआईएस को अन्य प्रणालियों से अलग करती हैं? कौन कौन सी विशेषता हो जाएंगी? मानचित्र बनाना और सामान्यीकृत आउटपुट, स्थानिक एवं अस्थानिक आंकड़ों को संबंधित करना, मानचित्र का अभिकल्पन और रूपरेखा, या फिर उपर्युक्त सभी हो जाएगा। तो देखिए जो जीआईएस की विशेषताएं हैं वो अन्य प्रणालियों से अलग करती हैं, वो क्या हो जाएगा? स्थानिक और अस्थानिक आंकड़ों को संबंधित करना, ये किसकी विशेषता होती है? जीआईएस की विशेषता होती है। बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। वेक्टर और रास्टर डेटा का उपयोग किसमें किया जाता है? ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम में, रिमोट सिस्टम में, या फिर ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम में, या फिर उपरोक्त लिखित सभी में किया जाता है। तो देखिए जो आपका वेक्टर और रास्टर डेटा का उपयोग है वो किया जाता है ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम में किया जाता है। सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। अब यहाँ पे आप लोगों को सूची एक सूची दो दी गई है, पारंपरिक उनके रंग दिए गए हैं, कौन से क्षेत्र का कौन सा रंग होता है। कृषि क्षेत्र दिया गया है, जलाशय दिया गया है, निर्मित दिया गया है, अकृषि अवशिष्ट दिया गया है। तो देखिए जो कृषि क्षेत्र होता है उसका कलर कैसा होता है अगर आप लोग को पता हो तो यहाँ पे पीला कलर जो होता है वो कृषि क्षेत्र का होता है। इसके बाद में जलाशय होता है, जलाशय का कौन सा कलर हो जाएगा? जलाशय का कलर हमेशा नीला होता है। और जो निर्मित होता है भवन वगैरह ये सब कैसे होते हैं? लाल होते हैं। सॉरी ये तो हरे पे लग गया, हटाइए इसको। ठीक है, निर्मित कैसा होता है? यहाँ पे लाल हो जाएगा। जो अकृष्य अवशिष्ट हो जाएगा वो आपका भूरा होता है। ठीक है, हरा कोई नहीं होगा यहाँ पे। तो ऑप्शन आपका फर्स्ट का यहाँ पे एक मिनट यहाँ पे लिख लेते हैं फाइव, फाइव के बाद में थ्री, थ्री के बाद में यहाँ पे आपका फर्स्ट, फर्स्ट के बाद में सेकंड हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे देख लेंगे अभी five three first second, five three first second आपका सी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। यहाँ पे देख लीजिए आप लोग एक बार और, ये आपका कृषि क्षेत्र पीला हो जाएगा, जलाशय नीला हो जाएगा, निर्मित लाल हो जाएगा, अकृष्ट अवशिष्ट आपके भूरा हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। जीआईएस किसका लघु रूप है? ग्लोबल इंस्टीट्यूट फॉर सॉइल्स का है, ज्योग्राफिकल इंटरनेशनल स्टडीज़ का है, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम का, या फिर ग्लोबल इंफॉर्मेशन स्टैटिक्स का है। तो देखिए जो जीआईएस की फुल फॉर्म पूछी गई है, इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए।
चलिए नेक्स्ट है यहाँ पे, जब जहाज अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को पश्चिम से पूरब, आपका ये कौन सा है, ये पश्चिम है, ये पूरब है, पश्चिम से पूरब पार करता है तो उसकी तारीख क्या होगी? एक दिन बढ़ जाएगी, एक दिन घट जाएगी, या फिर आधा दिन बढ़ जाएगी, या फिर आधा दिन घट जाती है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? देखिए जब पूरब पश्चिम से पूरब जाएंगे तो आपका पूरा एक दिन बढ़ता है। क्या होता है? एक दिन बढ़ जाता है। ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आप लोगों का, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत पूछा गया है, यानी कि तीन सही है यहाँ पे, एक गलत दिया गया है। तो पहला यहाँ पे बता रहा है कि जो आइसो हाइट है इससे मापन किया जाता है वर्षा का, आइसो बार से यहाँ पे दबाव का मापन किया जाता है, आइसो थम से यहाँ पे तापमान का मापन किया जाता है, और जो आइसो हेल्स है इससे मापन किया जाता है किसका, इससे आर्द्रता का मापन किया जाता है। तो देखिए जो आइसो हाइट है इससे वर्षा का ही होता है, बार से दबाव का ही होता है प्रेशर का, और जो आइसोथर्म है इससे तापमान का मापन होता है। जो आपका आइसो हेल्स दिया गया है इससे आर्द्रता नहीं मापी जाती है। ये क्या होता है, सूर्य के प्रकाश को मिलाने वाली रेखा होती है जिसको कि आइसो हेल्स कहा जाता है। तो आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि यही गलत दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, योजना आयोग तथा राष्ट्रीय दूरस्थ संवेदन एजेंसी ने भारत को कितने जलवायु प्रदेशों में विभाजित किया हुआ है? चौदह में, पंद्रह में, सोलह में या फिर सत्रह में, कितने में किया गया है? तो बताइए आप लोग को अगर आंसर पता है तो। तो देखिए जो राष्ट्रीय दूरस्थ संवेदी जो संवेदन एजेंसी है इसने भारत को कृषि जलवायु प्रदेशों में पंद्रह में इसको विभाजित किया गया है। बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए। योजना आयोग अब क्या है, नीति आयोग है, जो कि नीति आयोग के नाम से जाना जाता है 2014 से। इसका भारतीय संविधान में कोई उल्लेख नहीं है, अतः इसका गठन परामर्शदायी व विशेषज्ञ संस्था के रूप में सरकार के एक प्रलेख द्वारा हुआ है। इसके स्वरूप एवं गठन में सरकार द्वारा समय समय पर परिवर्तन किया जाता रहा है। योजना आयोग तथा राष्ट्रीय दूरस्थ संवेदन एजेंसी ने भारत को पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा हुआ है। आगे बढ़िए। भूमंडलीय स्थिति की प्रणाली उपग्रह की पृथ्वी के केंद्र से ऊंचाई लगभग कितनी है? बीस हज़ार दो सौ बीस किलोमीटर है, बाईस हज़ार दो सौ, छत्तीस हज़ार छः सौ या फिर छब्बीस हज़ार छः सौ किलोमीटर है। कितनी इसकी हाइट हो जाएगी? तो ये देखिए जो भूमंडलीय स्थिति की प्रणाली उपग्रह है इसकी जो हाइट होती है पृथ्वी से छत्तीस हज़ार छः सौ किलोमीटर इसकी टोटल हाइट होती है। सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए।
चलिए यहाँ पे प्रदर्शन विधि दी गई है, उनका उपयोग दिया गया है। बिंदु मानचित्र है, चक्रारेख है, वर्णमात्री है एवं समताप रेखाएं हैं। तो चलिए इनको मिला लीजिए। जो बिंदु मानचित्र है इसका उपयोग किया जाता है जनसंख्या वितरण के लिए, ए का हो जाएगा यहाँ पे थर्ड। चक्रारेख है, चक्रारेख का अपन लोग उपयोग करते हैं जो भूमि उपयोग के आंकड़े होते हैं, इस तरीके से अपन लोग बनाते हैं। यहाँ पे इतने परसेंट ये चीज़ हो गई, इतने परसेंट ये, इतने परसेंट ये, इस तरीके से अपन लोग क्या बनाते हैं, चक्रारेख बनाते हैं। ठीक है, तो बिंदु मानचित्र का जनसंख्या हो जाएगा, चक्रारेख का आपका भूमि उपयोग आंकड़े हो जाएंगे। वर्णमात्री से जनसंख्या का घनत्व मापा जाता है। समताप रेखाएं होती हैं जो कि तापमान का समान वितरण मापते हैं। तो यहाँ पे आपका एक का थर्ड हो जाएगा, थर्ड सेकंड फोर्थ एवं फर्स्ट हो जाएगा। ठीक है, थर्ड सेकंड फोर्थ एवं फर्स्ट है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे प्रदर्शन विधि दी गई है और उनके उपयोग दिए गए हैं। समान रेखा, बिंदु, विकीर्ण आरेख एवं तारक आरेख। तो देखिए जो समान रेखा है उससे अपन लोग क्या मानते हैं, संक्रमी प्रकृति का विन्यास मापन किया जाता है। बिंदु से अभी अपन लोगों ने देखा था जनसंख्या का विन्यास मापा जाता है, और जो आपका विकीर्ण आरेख है इससे मापा जाता है सहसंबंध की प्रकृति, और आपका जो तारक आरेख है उससे पवन की दिशा मापी जाती है। तो एक का यहाँ पे फोर्थ हो जाएगा, फोर्थ सेकंड फर्स्ट एवं थर्ड हो जाएगा। एक मिनट, यहाँ पे कौन सा है, फोर्थ सेकंड फर्स्ट एवं थर्ड, सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये सी आपका करेक्ट है। यहाँ पे देख लीजिए एक बार और, समान जो समान रेखा होती है उसे संक्रमी प्रकृति का विन्यास मापा जाता है। बिंदु आरेख से जो आपका जनसंख्या विन्यास मापा जाता है। विकीर्ण आरेख से आपका सहसंबंध की प्रकृति मापी जाती है। तारक आरेख से पवन की दिशा मापी जाती है। चलिए आगे बढ़िए। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। ये आपके उपग्रह दिए गए हैं, उनके देश दिए गए हैं। कौन सा है जो उपग्रह है किस देश का है, स्पॉट है, जियोस है, मिटियोर थ्री है, आपका इनसेट दिया गया है। तो देखिए जो स्पॉट है ये फ्रांस का है, जियोस जो आपका है ये आपका यूएसए का हो जाएगा। ठीक है, जियोस किसका होगा, ये आपका यूएसए का हो जाएगा। मिटियोर थ्री ये आप लोगों का मिटियोर थ्री रसिया का हो जाएगा, और जो आपका इनसेट है इनसेट भारत का हो जाएगा। आपका जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा दूसरा, चौथा, तीसरा एवं पहला, ये आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए।
नेक्स्ट है यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सी ऊंचाई सूर्य तुल्यकालिक ध्रुवीय कक्ष से संबंधित है? 2000 से 6000 किलोमीटर इसकी ऊंचाई होती है, 30000 से 3600 किलोमीटर इसकी ऊंचाई होती है, 300 से 1000 किलोमीटर इसकी टोटल ऊंचाई होती है, या फिर 500 से सॉरी 5000 से इसकी 15000 किलोमीटर इसकी ऊंचाई होती है। तो इसका क्या करेक्ट हो जाएगा? सूर्य तुल्यकालिक पूछा गया है ये। सूर्य तुल्यकालिक की जो ऊंचाई होती है 300 से 1000 मीटर होती है। सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, कौन सा संवेदक एक सक्रिय सुदूर संवेदी संवेदक है? Photo camera, multi frame camera, multi band scanner या फिर रडार। तो कौन सा है जो कि सक्रिय सुदूर संवेदी संवेदक माना जाता है? वो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगर आप लोगों को आंसर आ रहा है तो आप लोग कमेंट में आंसर करते जाइएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर डाल के, क्वेश्चन नंबर तो आपको दिख ही नहीं रहा है, अब दिखेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर डाल के आप लोग आंसर करते जाइएगा अगर जितने भी आंसर आप लोग को आ रहे हैं। चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए, डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ये इसकी व्याख्या दी गई है। व्याख्या से आप लोगों का क्या है कि एक से आपके चार क्वेश्चन तैयार हो जाते हैं, तो व्याख्या का बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है आप लोगों को। देखिए, रडार संवेदक एक सक्रिय सुदूर संवेदी संवेदक है। सुदूर संवेदी को दूर संवेदन भी कहा जाता है, जिसका अर्थ किसी ऐसी वस्तु या फिर घटना के बारे में सूचना प्राप्त करना होता है जिसका सूचना एकत्रित करने वाले यंत्र या फिर व्यक्ति से सीधा संपर्क न हो। मुख्यतः चार प्रकार के दूर संवेदक होते हैं। कौन-कौन से होते हैं, चारों के प्रकार आप याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। रेडियोमीटर ये क्या करता है, यह विद्युत चुंबकीय ऊर्जा के कुछ भागों को मापता है। ठीक है, ये भी क्या है, दूर संवेदक है। दूसरा यहाँ पे ऑडियोमीटर, ये क्या करता है, यह ध्वनि की तीव्रता को मापता है। तो इनका ये पूछा जाता है कि रेडियोमीटर क्या करता है, ऑडियोमीटर क्या करता है, ग्रेविमीटर क्या करता है, इस तरीके से पूछा जाता है। मैग्नेटोमीटर ये किस काम में आता है, ये पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र में होने वाले परिवर्तनों को मापता है। और जो आपका लास्ट में बचा ग्रेविमीटर, ये क्या करता है, ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण में होने वाले परिवर्तनों को मापता है। ठीक है, ग्रेविमीटर आपका गुरुत्वाकर्षण से संबंधित हो जाएगा और जो आपका मैग्नेटोमीटर है ये आपका चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित हो जाएगा। ऑडियोमीटर जो आपको पता है ध्वनि से संबंधित होता है, रेडियोमीटर जो आपकी चुंबकीय ऊर्जा से संबंधित हो जाएगा। ठीक है, चारों को आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लेंगे एंड अपने फ्रेंड्स को शेयर करेंगे। ठीक है, चलिए निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कथन दिए गए हैं, ए और बी के रूप में। संचार उपग्रह अधिकांश भूस्थिर उपग्रह होते हैं जिन्हें प्राय तीस हजार किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर स्थापित किया जाता है। दूसरा यहाँ पे बता रहा है कि साधन उपग्रह सूर्य तुल्यकालिक होते हैं जिन्हें प्राय तीन सौ से एक हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा कथन जो दिया गया है वो सही है, बताइए कौन सा कथन आप लोगों का सही हो जाएगा। तो देखिए जो आपका भूस्थिर उपग्रह होता है उसका बता रहा है कि तीस हजार किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर स्थापित होता है, तो ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है। दूसरा यहाँ पे बता रहा है कि जो साधन होते हैं सूर्य तुल्यकालिक होते हैं, उन्हें प्राय तीन सौ से एक हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया जाता है, तो ये भी दोनों सही हो जाएंगे। ए और बी दोनों ही ऑप्शन आप लोगों के करेक्ट हैं, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर आप लोगों को आंसर आ रहा है तो आप लोग क्या करेंगे, आंसर कमेंट में करते जाएंगे, ठीक है। चलिए यही व्याख्या में दिया गया है तो व्याख्या इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि क्वेश्चन उसमें व्याख्या ही था। चलिए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सा जीआईएस ऑपरेशन है? बिंब प्रदर्शन, अंतर्तनन, मानचित्र ओवरलेइंग या फिर मानचित्र डिजाइन करना। क्या होगा इसका आंसर बताइए अगर आप लोग को आ रहा है तो। देखिए जो जीआईएस ऑपरेशन होता है इसका जो कार्य होता है वो क्या होता है, यहाँ पे मानचित्र ओवरलेइंग करना, ठीक है। सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट है यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय दूर संवेदी सैटेलाइट I R S P four इस नाम से भी जानी जाती है? कौन सी जानी जाती है? Resource sat, AgioSat, remote sat या फिर ओशन सेट। कौन सी जानी जाती है आप लोगों की जो हाँ, दूर संवेदी सैटेलाइट है जो कि I R S P four के नाम से जानी जाती है, तो उसका नाम हो जाएगा आप लोगों का ओशन सेट है। डी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसकी व्याख्या देख लीजिए क्या दिया गया है इसकी व्याख्या में। ओशन सेट जो कि भारतीय है, कैसी है ये? भारतीय है, दूर संवेदी सैटेलाइट है जिसको कि I R S P four के नाम से जाना जाता है। भारत अब तक कई उपग्रह प्रक्षेपित कर चुका है जिसमें कुछ प्रमुख हैं जैसे कि आर्यभट्ट, ये कब हुआ था? उन्नीस सौ पचहत्तर अप्रैल में। भास्कर फर्स्ट एवं सेकंड जो कि जून उन्नीस सौ उन्यासी में इसको लॉन्च किया गया था। रोहिणी एवं इनसैट है, ए बी सी डी ये संचार हेतु किए गए थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे। निम्नलिखित में से कौन सा जीआईएस सॉफ्टवेयर नहीं है? ऑटोकैड है, मैप इन्फो है, अर्डास है, आर्क व्यू है। कौन सा है जो कि आपका जीआईएस सॉफ्टवेयर नहीं माना जाएगा? तो देखिए जो आपका ऑटोकैड है ये क्या है? ऑटोकैड है जो कि जीआईएस सॉफ्टवेयर नहीं है। बाकी के आपका मैप इन्फो है, अर्डास है, आर्क व्यू है, ये तीनों ही आपके क्या हो जाएंगे? जीआईएस सॉफ्टवेयर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े।
और अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक भी करिएगा और शेयर भी कीजिएगा। चलिए नीचे दो कथन दिए गए हैं ए और आर के रूप में, इनको पढ़ना है और इनका सही उत्तर अपन लोगों को चयन करना है। असर्शन यानी कि अभी कथन ए में बोल रहा है किसी वस्तु अथवा परिघटना में परिवर्तन आकलन सुदूर संवेदन द्वारा एक प्रक्रिया है। कारण इसमें दिया गया है जीआईएस का प्रयोग आंकड़ों के परिवर्तन के आकलन में सहायक होता है। तो बताइए इसका आंसर क्या सही हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, ए और आर दोनों सही हैं, व्याख्या भी इसकी सही है। ए और आर दोनों सही है परंतु इसकी क्या है, व्याख्या गलत है। आगे आपका ए सही है, आर गलत है, दूसरे में आपका आर सही है, ए गलत है। तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि कोई वस्तु है या फिर परिघटना है, इसमें परिवर्तन आकलन सुदूर संवेदन द्वारा एक प्रक्रिया है, ये आपका अभिकथन सही है। दूसरा बता रहा है यहाँ पे जीआईएस के बारे में कि जीआईएस का प्रयोग आंकड़ों के परिवर्तन के आकलन में सहायक होता है, बिल्कुल। लेकिन यहाँ पे इन दोनों ही बिल्कुल अलग है, लेकिन अपने आप में दोनों सही हैं। तो जो आपका ऑप्शन करेक्ट होगा वो बी हो जाएगा। ए और आर दोनों सही हैं लेकिन इनकी व्याख्या नहीं कर रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। यहाँ पे दिए गए हैं भूमि प्रयोग, आच्छादन के प्रकार दिए गए हैं, उनके रंग दिए गए हैं। वन है, कृषि क्षेत्र है, अकृत भूमि है, निर्मित क्षेत्र है। ये वाला क्वेश्चन आप लोगों का पहले भी आया हुआ है, अगर आप लोग को याद है तो इसको करने की कोशिश कीजिएगा। देखिए जो वन होते हैं, वन का कलर कैसा होता है, यहाँ पे गहरा हरा होता है। कृषि क्षेत्र है जो कि पीला होता है, कृषि क्षेत्र कैसा होता है, पीला होता है। अकृष्ट भूमि ये कैसी होगी, यहाँ पे भूरी होगी, और जो निर्मित क्षेत्र होता है वो लाल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों का जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो सी ए डी बी होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं कौन से में दिया गया है। सी ए डी बी आपका ए में दिया गया है, फर्स्ट ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। यहाँ तक आप लोग का हो चुका है। चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट यहाँ पे लिस्ट फोर सेंसर का स्थानिक पृथक दर्शन है 5.8 मीटर, 2.0 मीटर, 23.5 मीटर या फिर 10.0 मीटर। कितना है इसका आंसर कीजिए अगर आप लोग को आता है तो। जो लिस्ट फोर है इसका जो सेंसर का स्थानिक दिग्दर्शन है ये आपका 5.8 मीटर है। ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कतिपय स्थल क्षेत्रों के समायोजन हेतु कुछ विचलनों के साथ में अनुसरण करती है। तो किसके साथ में करती है ये? 180 डिग्री देशांतर का, 90 डिग्री पूर्वी देशांतर का, 90 डिग्री पश्चिमी देशांतर का या फिर 0 डिग्री देशांतर का। तो किसका करती है? आप लोग को अगर आंसर आ रहा है तो इसका तो आंसर आ ही रहा होगा, फटाफट से आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर डाल के। तो इसका कितना होगा, या फिर सीधे आप लोग आंसर लिख दिया कीजिए तो आपको क्वेश्चन नंबर नहीं डालना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा? 180 डिग्री देशांतर के सहारे होता है ये, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट है यहाँ पे ग्रीनविच माध्य समय से बेरुत का समय दो घंटा आगे है, ठीक है, दो घंटा आगे बता रहा है, और लीमा का समय जो कि पाँच घंटा पीछे है। लीमा और बेरुत की देशांतर रेखा क्या होगी? तो देखिए एक देशांतर बराबर कितना होता है, यहाँ पे लिखिए, एक देशांतर बराबर जो होता है वो चार मिनट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका पंद्रह देशांतर देशांतर बराबर कितना हो जाएगा, एक घंटा हो जाएगा। तो ये दो घंटा आगे है, दो घंटे में यानी कि आपका तीस देशांतर हो जाएगा, ठीक है। और ये पाँच घंटा पीछे है तो पंद्रह पन्ना पिचहत्तर देशांतर हो जाएगा। तो अब बस आप लोग को क्या करना है, इसका आंसर लगाना है। पिचहत्तर डिग्री जब आप आगे जाएंगे ये आपका ग्रीनविच लाइन हो जाएगा, यहाँ पे ये आपका पूरब हो जाएगा और ये आपका पश्चिम हो जाएगा, ठीक है। इधर जाएंगे तो आपका समय बढ़ेगा, इधर जाएंगे तो आपका समय घटेगा, ठीक है। तो ये आपका समय इधर घट रहा है, इधर बढ़ेगा, तो ये आपका कितना हो जाएगा, पिचहत्तर डिग्री पश्चिमी एवं तीस डिग्री पूर्वी देशांतर हो जाएगा। तीस डिग्री पूर्वी क्यों? क्योंकि दो घंटा आगे है। पश्चिम क्यों? क्योंकि ये पाँच घंटा पीछे है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। ये आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, इसको भी देख सकते हैं आप लोग, वैसे इजी है, समझ गए होंगे, समझदार आप लोग हैं ही। चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे दूर संवेदन के बारे में निम्न में से क्या सत्य नहीं है। भूस्थिर उपग्रह लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर तक की ऊंचाई पर पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। दूसरा यहाँ पर दिया गया है कि जो सूर्य सिंक्रोनस उपग्रह है उसका पथ उत्तर से दक्षिण होता है। एक्स किरणें प्रमुखतया दूर संवेदन से प्रयुक्त होती हैं। इसरो ने सर्वप्रथम रूस से आर्यभट्ट का अंतरिक्ष में शुभारंभ किया था। तो देखिए यहाँ पे जो गलत है वो पूछा गया है, कौन सा सही नहीं है पूछा गया है। तो यहाँ पे जो आपका सी ऑप्शन दिया गया है कि जो एक्स किरणें होती है प्रमुखतया दूर संवेदन में प्रयुक्त होती हैं, तो ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। बाकी के सभी जो दिए गए हैं कि भूस्थिर जो उपग्रह है छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर होता है, ये भी सही है। सूर्य जो सिंक्रोनस उपग्रह होता है ये उत्तर से दक्षिण घूमता है, ये भी सही है। इसरो ने रूस से सबसे पहले आर्यभट्ट का अंतरिक्ष में शुभारंभ किया था, ये भी ठीक है। चलिए आगे बढ़िए।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे भारतीय मानक समय तथा ग्रीनविच माध्य समय के बीच में अंतर कितना है? पाँच घंटा तीस मिनट है, प्लस दिया गया है यहाँ पे, ये माइनस दिया गया है, प्लस के बारह घंटे या फिर माइनस के छः घंटे। तो देखिए आप लोग को पता होगा कितना है इसका, साढ़े बयासी डिग्री इसको पूरब में माना जाता है, यानी कि आपका साढ़े पाँच घंटा आगे है, ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। ये तो आप लोग को पता ही होगा कि जो आपकी देशांत जो सॉरी आपकी मानक समय रेखा है ये आपकी मिर्ज़ापुर नैनी से होकर के गुजरती है, जो कि कहाँ पे, प्रयागराज आपके हाँ इलाहाबाद में है। जीरो डिग्री देशांतर रेखा इसको कहा जाता है। जीरो डिग्री देशांतर जैसे जैसे पूरब में बढ़ते हैं समय में वृद्धि पाई जाती है। वो अभी जो अपन लोगों ने पढ़ा था कि इस तरफ जाएंगे तो वृद्धि होगी, इस तरफ जाएंगे तो समय घटेगा, ये वही है, आगे का आप लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। यदि ग्रीनविच जीरो डिग्री देशांतर रात्रि के बारह बजे है तो तीस डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित काहिरा में क्या होगा? तो बताइए क्या होगा। इजी सा क्वेश्चन है, आप लोगों ने किया हुआ है। दो घंटे आगे होगा, ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये पूरब में बोल रहा है। अगर यही पश्चिम में बोल रहा होता तो वहाँ पर कितने बज रहे होते, दस बज रहे होते, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? सही है पूछा गया है। चलिए देखते हैं कौन सा है। रेखा के पूरब की बजाय पश्चिम की ओर जाने पर एक दिन पहले की तिथि हो जाती है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे बता रहा है कि रेखा के पश्चिम की बजाय पूरब की ओर जाने पर एक दिन पहले की तिथि हो जाती है। तो आप लोग बताइए जब आप पूरब की तरफ में जाएंगे तो एक दिन बाद की होगी या पहले की होगी? अगर पहले की होगी तो दिन कैसा चल रहा है, माइनस में चल रहा है। अगर बाद की होगी तो प्लस में चल रहा है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। रेखा के दोनों ओर, तो अगर आपका ये गलत है तो ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये गलत है आपका, सॉरी। रेखा के दोनों ओर तिथि वही रहती है, केवल समय बदलता है, तिथि भी बदलती है, ये गलत हो जाएगा। उपरोक्त में से कोई नहीं, तो ये भी नहीं होगा। ये ए ऑप्शन आप लोग का करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जब पश्चिम की ओर में जाएंगी तो तिथि क्या होती है, पहले की तिथि हो जाती है। जैसे यहाँ पे बारह बज रहे थे, अगर यहाँ पे जाएंगे दस बजेंगे तो तिथि चेंज हो जाएगी, ठीक है। ए ऑप्शन करेक्ट है। चलिए आगे बढ़िए। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किन द्वीपों के नज़दीक से होकर के गुजरती है? हवाई द्वीप, कुक द्वीप, सेंटा क्रूज द्वीप, फिजी द्वीप। किन द्वीपों के पास से होकर के गुजरती है बताइए आप लोग, अगर आंसर आ रहा है तो। तो जो आपकी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है ये आपकी फिजी द्वीप से होकर के गुजरती है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए।
और भी देख लीजिए जो आपकी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है कहाँ कहाँ से होकर के गुजरती है। बेरिंग स्ट्रेट से, प्रशांत महासागर से, चुक्ची सागर से एवं आर्कटिक सागर से होकर के भी गुजरती है। आगे बढ़िए। जब ग्रीनविच में दोपहर के एक बजा हो तो उस समय भारत का मानक समय क्या होगा? तो बताइए क्या होगा यहाँ पे? सुबह के साढ़े पाँच बजे होंगे, शाम के साढ़े पाँच बजे होंगे, रात का एक बजा होगा या फिर शाम के साढ़े छः बजे होंगे। तो देखिए एक बज रहा है, एक से आप लोग डायरेक्ट साढ़े पाँच घंटे आगे कर लीजिए तो कितना हो जाएगा, शाम के साढ़े छः बज रहे होंगे। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कौन सी मानी गई है? जीरो डिग्री देशांतर को माना गया है, साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को माना गया है, या फिर जीरो डिग्री अक्षांश को माना गया है, या फिर एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को माना गया है। तो बताइए किसको माना गया है? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आप लोगों का। एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को क्या माना गया है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा मानी गई है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर से कितनी बार विचलित होती है? तीन बार, छह बार, आठ बार या फिर दस बार। तो जो आपकी तिथि रेखा है वो तीन बार विचलित होती है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण द्वारा प्राप्त प्रदत्तों की व्याख्या सर्वाधिक कठिन होती है? प्रश्नावली की, निर्धारण मापनी की, समाजमिति की या फिर आपके साक्षात्कार की। तो यहाँ पर क्या ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? सर्वाधिक कठिन व्याख्या जो होती है वो साक्षात्कार की होती है। जो आपका इंटरव्यू होता है इसकी व्याख्या करना बहुत ज़्यादा कठिन होता है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम यानी कि जीआईएस को कितने भागों में विभाजित किया गया है? एक में, दो में, तीन में या फिर चार में। तो कितने भागों में इसको विभाजित किया गया है? ये आपके इसके तीन भाग हैं। सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए। जो आपके असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्ज़ाम होते हैं या फिर आप लोगों का जो टीजीटी पीजीटी के एग्ज़ाम होते हैं, इनके एग्ज़ाम नेट के लेवल से थोड़ा इजी होते हैं, लेकिन इनको पास करना कठिन इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर जो सीटें होती हैं वो नियत होती हैं, इसलिए इनको पास करना क्या हो जाता है, कठिन हो जाता है। आगे बढ़िए। मानचित्र प्रक्षेपों का या फिर के निम्न में से कौन सा लक्षण सही है? नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग करना है, उत्तर चुनना है। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, इनको देखिए। बोन शंकु प्रक्षेप का संशोधित रूप है। साधारण बेलनाकार न तो समक्षेत्र प्रक्षेप है और न ही शुद्ध आकृति का है। केंद्रीय देशांतर से दूर तक जाने पर देशांतरीय मापक में वृद्धि होने के कारण बोन प्रक्षेप एक समक्षेत्र प्रक्षेप नहीं है। मर्केटर प्रक्षेप में बृहत वृत्त वक्र रेखा द्वारा तथा स्थिर दिक्मान यानी कि जो रंब लाइन होती है सरल रेखा द्वारा दर्शाए जाते हैं, जबकि नोमोनिक प्रक्षेप में ठीक इसके विपरीत होते हैं। यहाँ पे ऑप्शंस कौन-कौन से करेक्ट है तो देखिए पहले इनको फिर से देख लीजिए आप लोग। यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं आप लोगों के। जो बोन शंकु प्रक्षेप होता है इसका संशोधित रूप है, ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट है, ठीक है। दूसरा इसमें बोल रहा है कि जो साधारणतः बेलनाकार न तो समक्षेत्र प्रक्षेप होता है और न ही शुद्ध आकृति का होता है, बेलनाकार की बात कर रहा है तो ये दूसरा भी सही हो जाएगा। तीसरा यहाँ पे बताया गया है कि केंद्रीय देशांतर से दूर जाने पर देशांतरी मापक में वृद्धि होने के कारण बोन प्रक्षेप एक समक्षेत्र प्रक्षेप नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, इसको हटा लेंगे। अब आपका चौथा बचा, इसमें दिया गया है कि मर्केटर प्रक्षेप में बृहत वृत्त वक्र रेखा द्वारा तथा स्थिर दिक्मान सरल रेखा द्वारा दर्शाए जाते हैं, जबकि नोमोनिक प्रक्षेप में ठीक इसके विपरीत होता है। तो आप लोगों का फोर्थ ऑप्शन भी करेक्ट है। यहाँ पे जो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा एक दो चार, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखते हैं आपका क्वेश्चन। यहाँ पे सूची एक एवं सूची दो दी गई है, इनको अपन लोग मैच करना है। चलिए, महासागरीय धारा एवं स्थायी पत्तनों का वितरण, दूसरे में दिया गया है गेहूं एवं चुकंदर का वितरण, तीसरे में ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग दिया गया है और चौथे में आपका प्राकृतिक रबड़ एवं चावल दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे उनके प्रक्षेप दिए गए हैं, किसका कौन सा प्रक्षेप होगा। तो जो आपकी महासागरीय धारा एवं स्थायी पत्तन है, इसके लिए जो प्रक्षेप उपयुक्त होता है वो मर्केटर होता है, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। दूसरे में आपका गेहूं एवं चुकंदर का वितरण दिया गया है, उसके में आपका मॉलबीट प्रक्षेप का उपयोग किया जाएगा जो कि उपयुक्त माना जाता है। इसके बाद में आपका दिया गया ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, तो इसके लिए दो मानक अक्षांशीय साधारण शंक्वाकार दिया गया है। चौथे में आपका प्राकृतिक रबड़ एवं चावल, तो यहाँ पे समक्षेत्र बेलनाकार प्रक्षेप का उपयोग करेंगे। तो आपका सभी मैच दिए गए हैं, एक दो तीन चार, चारों ही सही हैं, ठीक है। ऑप्शन जो आपका करेक्ट होगा वो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे मानचित्र में महानगरीय तथा ग्रामीण जनसंख्या के वितरण को एक साथ प्रतिदर्श प्रदर्शित करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त आरेखीय विधि होगी। कौन सी विधि होगी यहाँ पे? स्टैंडी गियर आयतनी विधि या फिर स्टील जेन बोअर क्षेत्र विधि या फिर समगाम रेखा या फिर बहुबिंदी विधि, समानुपाती वृत्त या फिर बिंदु विधि। कौन सी विधि यहाँ पे उपयुक्त होगी किसके लिए? महानगरीय और ग्रामीण जनसंख्या के वितरण को दर्शाने के लिए। तो कौन सी विधि यहाँ पे बढ़िया मानी जाएगी? ये आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। स्टैंडिंग गियर आयतनी विधि है जो कि काफ़ी ज़्यादा उपयुक्त मानी जाएगी। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन आपका ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। कौन सी विधि परिकल्पनाओं के परीक्षण की नहीं है? काई वर्ग विधि, वृत्ताकार विधि, स्टूडेंट टी परीक्षण या फिर प्राचलिक परीक्षण। कौन सी है जो कि परिकल्पनाओं के परीक्षण की नहीं है? कौन सी हो जाएगी यहाँ पे? तो आपकी बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसमें क्या है? वृत्ताकार विधि हो जाएगी, बी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, जो परिकल्पनाओं की परीक्षण की विधियां हैं, जो आपकी काई वर्ग विधि हो जाएगी, स्टूडेंट टी परीक्षण हो जाएगा, प्राचलिक परीक्षण हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। कौन सा मापनी के मापन का प्रकार नहीं है? साधारण मापक, नाममात्र मापक, क्रम सूचक मापक या फिर अनुपात मापक। तो जो आपका कौन सा प्रकार नहीं है, ये आपका साधारण मापक हो जाएगा, जो कि मापनी का प्रकार नहीं होता है। कौन कौन से प्रकार होते हैं मापनी के, ये देख लीजिए। सरल मापनी होती है, तुलनात्मक मापनी होती है, विकर्ण मापनी होती है, वर्नियर मापनी होती है। ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए। प्रतिवेदन लिखने में निम्नलिखित शीर्षकों का सही क्रम नीचे दिए गए कोड से चयन करना है। उद्देश्य है, जब आप लोग कोई भी शीर्षक लिखते हैं, प्रतिवेदन लिखते हैं, तो उसमें किस तरीके से शुरुआत करेंगे और शुरुआत से एंड तक आप लोग को बताना है यहाँ पे। तो यहाँ पे उद्देश्य मानचित्रीकरण दिया गया है, निष्कर्ष दिया गया है, आंकड़ों का संकलन दिया गया है। तो सबसे एंड में आप लोग क्या लिखते हैं, निष्कर्ष लिखते हैं ना, तो ये आपको सबसे एंड में रखना है। तो ये तो तीनों में दिया गया है, एक कटेगा। चलिए, तो सबसे पहले अपन लोगों को क्या लिखना होता है, उद्देश्य लिखना होता है। उद्देश्य यहाँ पे आप लोगों का दो में दिया गया है, ये भी गया। ठीक है, ए उद्देश्य लिखेंगे। फिर आप लोग क्या करेंगे, जो भी आपको डेटा होगा उसको आप लोग इकट्ठा करेंगे। ठीक है, डेटा को इकट्ठा कर लिया। ए के बाद में आप लोगों का डी होगा, डी के बाद में आप मानचित्रीकरण करेंगे, उसके बाद में आप लोग निष्कर्ष लिखेंगे। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। यहाँ पे रंजित मानचित्र कोरोक्रोमेटिक मैप वितरण दिखाने के उपयुक्त होते हैं किसमें? जनसंख्या में, कृषि उपजों के उत्पादन में, वनस्पति के प्रकार में या फिर आवासों के प्रकार में। तो जो आपका कोरोक्रोमेटिक मैप है, इसका जो वितरण दिखाया जाता है किसमें दिखाया जाता है? ये वनस्पति के प्रकारों को दर्शाया जाता है। इसमें सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसमें क्या होते हैं, रंग भर करके उन क्षेत्रों को दिखाया जाता है। कहीं पर डार्क कलर कर दिया जाता है, कहीं पर लाइट कलर कर दिया जाता है, तो कहीं पर क्या होता है, पेड़ दिखा दिए जाते हैं, वहाँ पर ग्रीन ग्रीन कर दिया जाएगा। इस तरीके से इसको दिखाया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए।
किसी क्षेत्र के वर्षा और तापमान के वितरण को प्रदर्शित करने की उपयुक्त मात्रात्मक विधि है। कौन सी विधि हो जाएगी? बाणमात्री विधि, बिंदु विधि या फिर स्टील जो बोअर विधि हो जाएगी, या फिर यहाँ पे स्टैंडी गियर विधि होगा ये, ठीक है। सममान रेखा विधि हो जाएगी। कौन सी विधि है जो कि तापमान के वितरण को दिखाती है, जो कि मात्रात्मक विधि है? तो ये आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सममान रेखा विधि है जो कि कैसी हो जाएगी आपके तापमान के वितरण को और वर्षा के वितरण को दिखाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे मर्केटर प्रक्षेप पर एक दिश नौपथ लॉक्सोड्रोम होती है, केंद्रीय मध्याह्न रेखा, प्रमाणिक अक्षांश रेखा या फिर दो स्थानों को मिलाने वाली सीधी रेखा या फिर समकेंद्रित रेखा। तो क्या होती है जो आपकी लॉक्सोड्रोम होती है, जो लॉक्सोड्रोम है या फिर एक दिश नौपथ होता है, ये दो स्थानों को मिलाने वाली सीधी रेखा होती है। सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। यहाँ पे व्याख्या देख लीजिए, वैसे व्याख्या आप लोगों ने इसकी कई सारी देख चुके हैं। मर्केटर प्रक्षेप में अक्षांश रेखाएं सीधी व समांतर होती हैं। अक्षांश रेखाओं में भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर बीच की दूरी जो होती है वो क्या होती है, वृद्धि होती जाती है। आगे देखिए, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांश तथा देशांतर रेखाओं की मापनी में सममान अनुपात में वृद्धि होती है। मर्केटर प्रक्षेप नौसंचालन मानचित्र के लिए विशेष रूप से उपयोगी होती है तथा विश्व के सामान्य मानचित्र के लिए यह अधिक उपयोगी नहीं होता है। आगे बढ़िए। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? भौगोलिक सूचना तंत्र सूचना प्रौद्योगिकी का अवयव नहीं है। भौगोलिक सूचना तंत्र 1960 के दशक में विकसित हुआ था, या फिर भौगोलिक सूचना तंत्र हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, यंत्रेतर सामग्री व प्रक्रियाएं हैं। भौगोलिक सूचना तंत्र अविकलित निकाय है। क्या इसमें सही नहीं होगा? तो यहाँ पे दिया गया है कि जो भौगोलिक सूचना तंत्र है प्रौद्योगिकी का अवयव नहीं है, ये गलत हो जाएगा। ये टोटली किसका है? प्रौद्योगिकी का ही अवयव है। बाकी के सभी सही दिए गए हैं, बी सी डी तीनों सही हैं। कथन गलत पूछा गया था, ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। चलिए यहाँ पे आपके ए और आर में दिया गया है। ए में दिया गया रेले प्रकीर्णन आकाश के नीले रंग के लिए उत्तरदायी होता है। दूसरा यहाँ पे दिया गया है कि जो रेले प्रकीर्णन होता है तब घटित होता है जब वायुमंडलीय कणों का व्यास विकिरण व तरंग दैर्ध्य की तुलना में कम होता है। तो कब होता है इसका आंसर जो होगा, तो देखिए यहाँ पे जो रेले प्रकीर्णन होता है, आकाश का रंग जो नीला दिखाई देता है वो रेले के कारण ही दिखाई देता है। तो ए ऑप्शन तो आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। दूसरा यहाँ पे रैले के बारे में ही बता रहा है कि जो प्रकीर्णन होता है वो कब होता है, जब वायुमंडलीय कणों का व्यास विकिरण व तरंग दैर्ध्य की तुलना में कम होता है तो रैले प्रकीर्णन होता है, और रैले प्रकीर्णन होता है तो आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। तो इसका ए और आर दोनों सही हो जाएगा। व्याख्या भी इनकी करेक्ट है। प्रकीर्णन कैसे होता है और किस प्रकीर्णन के कारण कलर कैसे चेंज होता है, ये इसमें दिया गया है। ठीक है, ए और आर दोनों सही हो जाएगा, व्याख्या इनकी दोनों की सही है, तो ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। सुदूर संवेदन में प्रयुक्त निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय तरंगों ई एम आर से किसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम है? हरे का, लाल रंग का, नीले रंग का या फिर इंफ्रारेड का, किसका कम है बताइए आप लोग को अगर आंसर आ रहा है तो सबसे कम जो होता है वो आप लोगों का नीले रंग का होता है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तक आप लोग का सेशन हो चुका है कंप्लीट। जो आपकी जी आई एस और जी पी एस के जितने भी क्वेश्चंस थे 432 के करीब आप लोगों ने क्वेश्चन इसके सॉल्व कर लिए, यानी कि टोटल आपके 450 के करीब क्वेश्चन आपके सॉल्व हो चुके हैं। जितने भी क्वेश्चन आए थे वो सभी कवर इसमें हो चुके हैं। ठीक है, अभी अपना जो नेक्स्ट इसमें टॉपिक आएगा वो स्थल मंडल से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको अपन लोग कल से सॉल्व करेंगे। और इसके साथ में एक टॉपिक और लेकर के चलेंगे जिसमें मैं सोच रही थी कि अधिवास भूगोल का लेकर के चलूँ, वहाँ से क्वेश्चन अभी क्या है बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, जो कि आपके यूजीसी नेट में जो आपके सेट एग्ज़ाम हैं या फिर आपका अभी टीचिंग से रिलेटेड कई सारे एग्ज़ाम होने वाले हैं टीजीटी पीजीटी, तो उनमें भी वहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो मैं उसी टॉपिक को शुरू कराने की सोच रही थी। और अगर आप लोग भी सलाह देना चाहें तो बताइए, आप लोग बताइए कौन सा टॉपिक मैं साथ में शुरू करूं। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आज का सेशन। सेशन कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स को इसको शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.